बच्चों, मैं शिक्षा SuccessCDs Education से आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कक्षा दसवीं विषय हिंदी कोड 085 के क्वेश्चन पेपर 2021-22 के फर्स्ट टर्म पर। आज की वीडियो के जरिए हम कोशिश करेंगे कि क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करते हुए आपको जितनी भी डिफिकल्टीज आती है वो सभी सॉल्व हो जाए और आप अपने क्वेश्चन पेपर को अच्छे से सॉल्व कर पाएं। तो ज़्यादा समय न व्यर्थ गवाते हुए हम आज की वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि आपको क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने के लिए कितना टाइम मिलता है और कितने मार्क्स के लिए आपको फर्स्ट टर्म का क्वेश्चन पेपर आता है। आपको समय मिलता है एक घंटा तीस मिनट, यानी यानी आपको पूरा क्वेश्चन पेपर सॉल्व करने के लिए डेढ़ घंटा मिलता है और आपका क्वेश्चन पेपर होता है चालीस नंबर का, यानी फोर्टी मार्क्स आपके पूरे क्वेश्चन पेपर में डिस्ट्रीब्यूट होते हैं। वो हम आगे डिस्कस करेंगे कि आपको किस क्वेश्चन के लिए कितने मार्क्स मिलते हैं और आपको किस तरह से क्वेश्चंस प्रिपेयर करने हैं और आपको कैसे अपने क्वेश्चन पेपर को आंसर शीट में सॉल्व करना है। तो क्वेश्चन पेपर सॉल्व करने से पहले पहले हम सामान्य निर्देश यानी इंस्ट्रक्शंस के बारे में जान लेते हैं कि आपको सबसे पहले क्वेश्चन पेपर पर क्या-क्या इंस्ट्रक्शंस दी जाती है। इस प्रश्न पत्र में तीन खंड हैं, खंड क, ख और ग। यहाँ से आपको पता चलता है कि आपका जो क्वेश्चन पेपर है वो तीन भागों में विभाजित किया जाता है, खंड क, ख और ग से। अब जो आपका खंड क है उसमें आपको दो प्रश्न पूछे जाते हैं। दोनों जो प्रश्न है उसके अंदर जो है आपको बीस उप प्रश्न यानी प्रश्नों के अंदर जो छोटे प्रश्न पूछे जाते हैं उनकी संख्या होती है बीस और आपको निर्देश दिए जाते हैं जिसमें आपको विकल्प दिए जाते हैं, ऑप्शंस दी जाती हैं, आपको उसमें से दस प्रश्न करने होते हैं। उसी तरह से खंड ख यानी दूसरे भाग में आपको चार प्रश्न पूछे जाते हैं, उनमें भी आपको इक्कीस उप प्रश्न होते हैं, यानी उसमें आपको इक्कीस प्रश्न छोटे-छोटे पूछे जाते हैं जिसमें आपको इंस्ट्रक्शंस के अनुसार जो है सोलह जो प्रश्न हैं उनके उत्तर देने होते हैं। और उसी तरह से जो है खंड ग यानी तीसरा जो भाग होता है उसमें आपको तीन प्रश्न पूछे जाते हैं जिसमें छोटे प्रश्नों की संख्या चौदह होती है, उनको आपको सॉल्व करना होता है। तो आप ज़्यादा कंफ्यूज ना हो उसके लिए हम आगे सारे प्रश्नों को सॉल्व करेंगे और देखेंगे कि आपको किस तरह से अपने सभी प्रश्नों के उत्तर देने हैं और किस तरह से अपने क्वेश्चंस को आपको अपने आंसर शीट पर उकेरना है। सबसे पहले हम बात करेंगे खंड क की, यानी पहले भाग में आपको क्या पूछा जाता है। सबसे पहले भाग में आपको अपठित गद्यांश पूछे जाते हैं, यानी पहले प्रश्न में आपको पैराग्राफ्स दिए जाएंगे जिसके अकॉर्डिंग आपको नीचे कुछ प्रश्न पूछे जाएंगे मल्टीपल चॉइसेस के अनुसार, उसमें आपको आंसर देने हैं। आपको पहले पैराग्राफ अच्छे से पढ़ने हैं ताकि आप अपने प्रश्न को अच्छे से कर पाएं। तो जो पहला प्रश्न है उसमें आपको इस तरह से पूछा जाएगा कि नीचे दो गद्यांश दिए गए हैं, किसी एक गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़िए और उस पर आधारित प्रश्नों के उत्तर सही विकल्प चुनकर दीजिए।
अब यहाँ पर आपको दिया गया है कि आपके पहले प्रश्न में आपको उन दो पैराग्राफ्स में से एक पैराग्राफ को चूज करना है, उसको अच्छे से पढ़ना है और उस पे जो आपको प्रश्न पूछे जाएंगे उसमें सही जो आपके ऑप्शंस हैं उनको चूज करके लिखना है। वहां पर आपको पांच प्रश्न दिए गए होंगे, प्रत्येक प्रश्न के लिए आपको एक एक अंक मिलेगा, यानी यहाँ पर आपको पांच अंकों के लिए एक गद्यांश दिया गया है। अब यहाँ पर आपको एक और इंस्ट्रक्शन दी जाती है कि अगर आप इस गद्यांश का चयन करते हैं, यानी जो आपका पहला गद्यांश है अगर आप उसको चूज करते हैं तो आपको अपने आंसर शीट पर क्या लिखना है, आपको अपनी आंसर शीट पर ये मेंशन करना है कि आपने प्रश्न नंबर एक का गद्यांश एक चूज किया है, आप उसके उत्तर लिख रहे हैं। ये आपने जरूर मेंशन करना है अपनी उत्तर पुस्तिका में, यानी अपनी आंसर शीट में। अब हम आगे गद्यांश पढ़ेंगे, उसे अच्छे से समझेंगे ताकि जो आपको प्रश्न दिए गए हैं आप उसके उत्तर अच्छे से दे पाएं। तो गद्यांश इस तरह से है। अच्छा नागरिक बनने के लिए भारत के प्राचीन विचारकों ने कुछ नियमों का प्रावधान किया है। नागरिक बनने के लिए भारत के प्राचीन विचारकों ने कुछ नियमों का प्रावधान किया है। इन नियमों में वाणी और व्यवहार की शुद्धि, कर्तव्य और अधिकार का समुचित निर्वाह, शुद्धतम पारस्परिक सद्भाव और सेवा की भावना आदि नियम बहुत महत्वपूर्ण माने गए हैं। ये सभी नियम यदि एक व्यक्ति के चारित्रिक गुणों के रूप में भी अनिवार्य माने जाएं तो उसका अपना जीवन सुखी और आनंदमय हो सकता है। सभी गुणों का विकास एक बालक में यदि उसकी बाल्यावस्था में ही किया जाए तो वह अपने देश का श्रेष्ठ नागरिक बन सकता है। इन गुणों के कारण वह अपने परिवार, आस पड़ोस, विद्यालय में अपने सहपाठियों एवं अध्यापकों के प्रति यथोचित व्यवहार कर सकेगा। वाणी एवं व्यवहार की मधुरता सभी के लिए सुखदायक होती है, समाज में हार्दिक सद्भाव की वृद्धि करती है, किंतु अहंकारहीन व्यक्ति ही स्निग्ध वाणी और शिष्ट व्यवहार का प्रयोग कर सकता है। अहंकार है। अहंकारी और दंभी व्यक्ति सदा अशिष्ट वाणी और व्यवहार का अभ्यासी होता है, जिसका परिणाम यह होता है कि ऐसे आदमी के व्यवहार से समाज में शांति और सौहार्द का वातावरण नहीं बनता। जिस प्रकार एक व्यक्ति समाज में रहकर अपने व्यवहार से कर्तव्य और अधिकार के प्रति सजग रहता है, उसी तरह देश के प्रति भी उसका व्यवहार कर्तव्य और अधिकार की भावना से भावित रहना चाहिए। उसका कर्तव्य हो जाता है कि ना तो वह स्वयं कोई ऐसा काम करे और ना ही दूसरों को करने दे जिससे देश के सम्मान, संपत्ति और स्वाभिमान को ठेस लगे। समाज एवं देश में शांति बनाए रखने के लिए धार्मिक सहिष्णुता भी बहुत आवश्यक है। यह वृत्ति तभी आ सकती है जब व्यक्ति संतुलित व्यक्तित्व का हो। वह आंतरिक और बाहरी संघर्ष से परे सामाजिकता की अनुभूति से परिपूर्ण व्यक्तित्व होना चाहिए।
अब जो ये पैराग्राफ था उसको समझने में आपको डिफिकल्टीज हो सकती और आपको उसको समझने में बहुत ज़्यादा तकलीफ हो सकती है, तो इसके लिए आप दूसरा पैराग्राफ भी चूज़ कर सकते हैं। लेकिन हम यहाँ पर आपको ये भी बताएंगे कि जो पैराग्राफ है उसको जब आप एक बार पढ़ लेते हैं तो आप एक बार उसके जो क्वेश्चंस है उसको भी ध्यान से पढ़ लें, ताकि आपको जो है उसके आंसर देने में आसानी हो। इसका एक शॉर्टकट तरीका मैं आपको ये बताती हूँ कि जब आप एक क्वेश्चन को पढ़ते हैं तो अगर आपको पैराग्राफ समझ में नहीं आया है उतना ज़्यादा, तो आपको जब वो क्वेश्चन आप पढ़ रहे हैं तो आप उस क्वेश्चन में जो आपको पंक्ति दी गई है आप उसको अपने पैराग्राफ में ढूंढने की कोशिश करो। जब आप उसको अपने पैराग्राफ में ढूंढेंगे तो वहां पर जो है आपको उस पैराग्राफ से रिलेटेड दो तीन लाइनें मिल जाएगी, जिससे अनुसार आप अपने आंसर को ढूंढ सकते हैं, अपने आंसर को चूज कर सकते हैं। क्योंकि आपको ऑप्शन में आंसर्स दिए हैं तो आपको चूज करने में आसानी हो सकती है। ये एक विकल्प है जिसे आप चूज कर सकते हैं अगर आपको जो आपका पैराग्राफ है वो समझ सकते हैं, अगर आपको जो आपका पैराग्राफ है वो समझ में नहीं आया है। ये पैराग्राफ बेसिकली जो आपकी वाणी है, आपका जो व्यवहार है, आपकी जो बोलचाल होती है, आपके समाज में आपका रहन सहन होता है, उस पर आधारित है कि आपका जो व्यवहार है, कर्तव्य है, अधिकार है, वो समाज में जो है बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। तो इस पर आधारित जो है आपको निर्देश दिए गए हैं लास्ट में कि निम्नलिखित में से निर्देशानुसार सर्वाधिक उपयुक्त विकल्पों का चयन कीजिए। यानी आपको नीचे जो है क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, उसमें जो है मल्टीपल चॉइसेस दी जाएंगी, आपको उसमें से जो सबसे सही जो विकल्प लगता है, ऑप्शन लगता है, वो आपने चूज करना है। तो हम अपने प्रश्नों पर आते हैं। आपको पहला प्रश्न दिया गया है कि गद्यांश के संदर्भ में अच्छा नागरिक बनने के लिए नियमों का प्रावधान आवश्यक है, क्योंकि यह, क्योंकि जो सबसे पहली आपकी पंक्ति थी आपके पैराग्राफ में, वो एक अच्छा नागरिक बनने के लिए जो नियमों का प्रावधान किया गया है समाज में, उस पर आधारित थी। तो अगर आपने वो लाइंस जो है अच्छे से, वो लाइंस जो है अच्छे से पढ़ी है तो आप इसका उत्तर आसानी से दे सकते हैं। तो यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिए हैं। पहला ऑप्शन है स्वतंत्रता को बढ़ावा देता है जिससे वातावरण को शांति से परिपूर्ण करता है। दूसरा ऑप्शन है व्यक्तित्व को निखार कर जीवन को आमोद प्रमोद से परिपूर्ण करता है। तीसरा ऑप्शन है व्यक्तित्व को निखार कर जीवन को सुख और मंगल कामना से परिपूर्ण करता है। चौथा ऑप्शन है व्यक्ति को अहंकार, संदिग्ध वाणी और शिष्ट व्यवहार से परिपूर्ण करता है। तो यहाँ पर जो अच्छे नागरिक बनने के जो नियमों का प्रावधान है वो आवश्यक क्यों है, उसको हमने देखना है, क्योंकि जो अच्छे नागरिक बनने के लिए जो नियमों का प्रावधान है वो क्यों किया गया है समाज में, क्योंकि जो नियम है वो अगर आपने अच्छे से पढ़ा है पैराग्राफ तो आपने देखा होगा कि जो नियम है वो व्यक्ति को निखार कर जो है उसके जीवन में खुशियां लाते हैं। इसलिए हमारा जो दूसरा ऑप्शन है व्यक्तित्व को निखार कर जीवन को आमोद प्रमोद से परिपूर्ण करता है, ये हमारा सही ऑप्शन होगा। सभी के लिए सुखदायक होती है, इस कथन के लिए उपयुक्त तर्क है। तो आपने जब पैराग्राफ पढ़ा तो उसमें एक लाइन ये थी कि वाणी और व्यवहार की मधुरता सभी के लिए सुखदायक होती है। तो इस कथन में जो महत्वपूर्ण तर्क है वो क्या है, ये आपने ऑप्शंस में से चूज करना है। पहला ऑप्शन है देश के सम्मान, संपत्ति और स्वाभिमान को ठेस पहुंचती है। दूसरा है देश और समाज में शांति और सौहार्द का वातावरण नहीं बनता। तीसरा है कर्तव्य और अधिकार का समुचित निर्वाह बहुत आवश्यक है। और चौथा है समाज में हार्दिक सद्भाव की वृद्धि और सुख की प्रतिष्ठा होती है। तो यहाँ पर जो वाणी और व्यवहार की मधुरता जो सभी के लिए सुखदायक होती है उसके लिए उपयुक्त तर्क है हमारा ऑप्शन नंबर चार यानी घ, समाज में हार्दिक सद्भाव की वृद्धि होती है और सुख की प्रतिष्ठा होती है। तीसरा प्रश्न आपसे पूछा गया था, अहंकारी और दंभी व्यक्ति सदा अभ्यासी होता है किस चीज का? तो यहाँ चार ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है अशिष्ट वाणी और व्यवहार का, दूसरा है मधुर एवं अशिष्ट व्यवहार का, तीसरा है अशिष्ट वाणी और व्यवहार की शुद्धि का, चौथा ऑप्शन है स्निग्ध वाणी और अशिष्ट व्यवहार का। तो अगर आपने अपना जो पैराग्राफ वो सही से पढ़ा है तो आपको पता है कि जो अहंकारी और दंभी व्यक्ति है वो हमेशा से अभ्यासी किस चीज का होता है, अशिष्ट वाणी और व्यवहार का। यानी जो अहंकारी व्यक्ति होगा उसकी जो वाणी होगी, उसका जो व्यवहार होगा वो बुरा ही होगा, वो अच्छा नहीं होगा। इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर क यानी जो पहला ऑप्शन है अशिष्ट वाणी और व्यवहार का, वो हमारा सही उत्तर है। इस गद्यांश का जो चौथा प्रश्न है वो आपसे पूछा गया है कि जो संतुलित व्यक्तित्व है उससे क्या तात्पर्य है। तो संतुलित व्यक्तित्व के लिए क्या तात्पर्य है, यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिए हैं। पहला ऑप्शन है आंतरिक और बाहरी संघर्ष से संपूर्ण सामाजिकता की अनुभूति से परिपूर्ण व्यक्तित्व। दूसरा है देत्व, दूसरा है देश में पूर्णतः आदर्श नागरिक का व्यवहार करने वाला सुखदायक व्यक्तित्व। तीसरा है आंतरिक और बाहरी संघर्ष से रहित संपूर्ण सामाजिकता की अनुभूति से परिपूर्ण व्यक्तित्व। और चौथा ऑप्शन है कर्तव्य और अधिकार के प्रति सजग रहने वाला भावुक प्रवृत्ति से परिपूर्ण व्यक्तित्व। जब आपने अपना पैराग्राफ पढ़ा तो वहां पर आपको स्पष्ट रूप से कहा गया है कि जो संतुलित व्यक्तित्व है वो जो है आंतरिक और बाहरी जो संघर्ष है उससे रहित संपूर्ण सामाजिक की अनुभूति से परिपूर्ण व्यक्तित्व होता है। तो जो हमारा ऑप्शन नंबर ग है वो हमारा सटीक उत्तर है, यानी वो हमारा सही उत्तर है। प्रश्न नंबर पांच आपसे पूछा गया है कि धार्मिक सहिष्णुता की स्थापना आवश्यक है क्योंकि इससे क्या होगा। चार ऑप्शन है, अधिकार और कर्तव्य पर विजय प्राप्त हो जाएगी। दूसरा ऑप्शन है देश की संपत्ति को नुकसान नहीं पहुंचेगा। तीसरा ऑप्शन है भारतीय संविधान की प्रति और चौथा ऑप्शन है समाज एवं देश में शांति व्यवस्था बनी रहेगी। जो धार्मिक सहिष्णुता होती है उसकी जो स्थापना है वो इसीलिए की जाती है कि समाज और देश में शांति बनी रहे। तो इसकी आवश्यकता भी इसीलिए है क्योंकि इससे क्या होगा, हमारा ऑप्शन नंबर जो घ है वो हमारा सही उत्तर है कि समाज एवं देश में शांति व्यवस्था बनी रहेगी, इसीलिए जो है धार्मिक सहिष्णुता की स्थापना की आवश्यकता है। तो ऑप्शन नंबर घ हमारा सही उत्तर है। इस तरह से जो है आप अपने प्रश्नों को पढ़ें, उसको जो है अपने पैराग्राफ से मेल करने की कोशिश करें, अपने पैराग्राफ को समझने की कोशिश करें ताकि आप अपने ऑप्शंस में से सही उत्तर चूज कर सकें। अब यहाँ पर आपको दूसरा ऑप्शन दिया गया है गद्यांश का, तो आपके प्रश्न पत्र में अथवा करके और इंस्ट्रक्शंस दी गई होगी। वो इंस्ट्रक्शंस कौन सी होगी कि यदि आप इस गद्यांश का चयन करते हैं तो कृपया उत्तर पुस्तिका में लिखिए कि आप प्रश्न संख्या एक में दिए गए गद्यांश दो पर आधारित प्रश्नों के उत्तर लिख। अब यहाँ पर देखिए इंस्ट्रक्शन क्या दी है। अगर आपने पहला जो गद्यांश है वो चूज किया है लिखने के लिए तो आप अपने आंसर शीट में लिखेंगे कि आपने प्रश्न नंबर वन का गद्यांश वन चूज किया है। लेकिन अगर आपने ये दूसरा गद्यांश चूज किया है तो आप अपने आंसर शीट में लिखेंगे कि आपने प्रश्न संख्या एक का गद्यांश दो चूज किया है जिसके उत्तर आप लिखेंगे। तो यहाँ पर एक और इंस्ट्रक्शन है कि जो नीचे आपको गद्यांश दिया गया है दूसरा, उसको आपने ध्यान से पढ़ना है और उस पर जो आधारित प्रश्न दिए गए हैं उसके उत्तर चूज करने हैं जो आपको सही ऑप्शन लगता है। तो बाकी जो इंस्ट्रक्शंस है वो सेम है, सिर्फ आपने ये ध्यान रखना है कि अगर आप पहला जो गद्यांश है वो चूज कर रहे हैं तो आप प्रश्न संख्या एक और गद्यांश एक लिखेंगे, और अगर आप दूसरा ये पैराग्राफ चूज कर रहे हैं तो आप प्रश्न संख्या एक और गद्यांश दो लिखेंगे, ताकि जो आपकी आंसर शीट को देख रहा है उसको सही से पता चल जाए कि आपने कौन सा गद्यांश चूज किया है जिसके आप उत्तर लिख रहे हैं। तो यहाँ पर आपको जो दूसरा गद्यांश काम करने की जरूरत नहीं होती, बल्कि प्रत्येक काम में विशालता के चिन्ह खोजने पड़ते हैं। अपने अंतर्मन में सदैव जिज्ञासा को जन्म देना होता है। दुनिया में ज्ञान का जो बोलबाला है उसमें हमारे कौतूहल की केंद्रीय भूमिका है। अल्बर्ट आइंस्टाइन ने एक बार अपने साक्षात्कार में कहा था कि हमारी जिज्ञासा ही हमारे अस्तित्व का आधार है। बिना प्रश्न के हमारे जीवन में ना गति आएगी ना कोई रस होगा। जब हम चिंतन करते हैं तब नई बातें सामने आती है। सवाल करने का ही परिणाम है कि नई तकनीक, ऑटोमेशन और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जैसी चीजें आज दुनिया में आ रही है। जब हम कहते हैं क्यों, कैसे, क्या, तब हमारे अंदर की स्नायु प्राण ऊर्जा और संकल्प एक नई गति और उत्साह के साथ नवीनता की यात्रा करने लगते हैं।
हमें इस दुनिया की इतनी आदत पड़ चुकी है कि लीक से हटकर सोचना नहीं चाहते हैं। हमें इस दुनिया की इतनी आदत पड़ चुकी है कि लीक से हटकर सोचना नहीं चाहते। कोई विभिन्नता नहीं, ना ही कोई नवीनता है। यह कैसा जीवन है जिसमें कोई कौतूहल नहीं, कोई आश्चर्य नहीं। इस जगत में हमारी स्थिति एक कीटाणु या विषाणु की तरह है जो अपनी सुखमय व्यवस्था में पड़े रहते हैं, लेकिन जो स्वतंत्र होते हैं वे हृदय की आवाज सुनते हैं। जो बड़ा होना चाहते हैं इस दुनिया और इसकी प्रत्येक घटना, वस्तु एवं स्थिति पर अपना आश्चर्य प्रकट करते हैं। प्रत्येक घटना और वस्तु से परे हटकर सोचने और उसको देखने की कोशिश जो करते हैं वही बड़ा बनते हैं। जिज्ञासु मन और बुद्धि ही दर्शन और विज्ञान की दुनिया बनते हैं। यहाँ पर भी आपको जो है पैराग्राफ समझने की कोशिश करनी है, क्योंकि यहाँ पर भी बहुत सारे डिफिकल्ट वर्ड्स दिए गए हैं जिसमें आपको ध्यान देना है। और नीचे जो है वही इंस्ट्रक्शन दी है कि निम्नलिखित में से निर्देशानुसार सर्वाधिक उपयुक्त विकल्पों का चयन कीजिए। आपको जो क्वेश्चंस दिए हैं उसमें मल्टीपल चॉइसेस दी गई हैं। आपने अगर पहरा ध्यान से पढ़ा है तो वहां से जो है आपको अपने जो विकल्प हैं, जो आपके ऑप्शंस हैं, उनको अच्छे जो बिल्कुल सही सटीक विकल्प बैठते हैं आपके प्रश्नों के लिए, वो आपको चूज करने में आसानी होगी। तो प्रश्नों को हम देख लेते हैं। प्रत्येक काम में विशालता के चिन्ह खोजने से लेखक का अभिप्राय है। अब देखिए, हमने पहले ही पंक्ति में पढ़ा था कि जो बड़ा काम करना चाहते हैं उसके लिए आवश्यक नहीं है कि प्रत्येक काम बड़ा करना है। जो आप काम करते हैं उनमें विशालता लानी है, उनको आपको अच्छे ढंग से करना है। तो लेखक की यहाँ पर ये कहने की क्या अभिप्राय है कि जो प्रत्येक काम है उसमें विशालता के चिन्ह खोजने हैं हमने। तो आपको चार ऑप्शन दिए हैं। पहला ऑप्शन है बड़ी सोच व्यक्ति को बड़ा बनने की प्रेरणा देती है। दूसरा ऑप्शन है प्रत्येक काम को महत्व देकर गहराई से समझें। तीसरा ऑप्शन है प्रत्येक काम को करने के लिए सदैव तत्पर रहें। और चौथा ऑप्शन है प्रत्येक काम का आयोजन बड़े पैमाने। उनका प्रत्येक काम में विशालता के चिन्ह खोजने से अभिप्राय है हमारा ऑप्शन नंबर दो, यानी हमें जो काम दिया गया है चाहे वो छोटा है बड़ा है, उस प्रत्येक काम का जो है हमें जो महत्व है उसको गहराई से समझना है, तभी जो है हम उसको अच्छे से कर पाएंगे। इसमें ही जो है लेखक का काम में विशालता के चिन्ह खोजने का अभिप्राय है, यानी हमें अपने काम को महत्व देना है, उसे गहराई से समझना है। तो हमारा ऑप्शन नंबर दो यानी प्रत्येक काम को महत्व देकर गहराई से समझें, ये हमारा सही उत्तर है। दूसरा आपको प्रश्न पूछा गया है कि अस्तित्व शब्द का अर्थ है। यहाँ पर आपको अस्तित्व जो शब्द दिया गया है आपके पैराग्राफ में, आपको उसका अर्थ ढूंढना है। तो चार ऑप्शन दिए हैं आपको। पहला ऑप्शन है विद्यमानता, दूसरा है जिज्ञासु प्रवृत्ति, तीसरा है गतिमान, चौथा है नवीनता। अब यहाँ पर आपको चारों ऑप्शंस के भी मतलब पता होने चाहिए, तभी आप अस्तित्व शब्द का सही उत्तर दे पाएंगे। अस्तित्व होता है विद्यमानता, यानी जो हमारा पहला ऑप्शन है वो हमारा सही उत्तर है, यानी विद्यमानता हुआ कि हमारा पहला ऑप्शन है वो हमारा सही उत्तर है, यानी विद्यमानता हुआ कि जो है उसको जो है अस्तित्व कह सकते हैं कि जो एक्चुअल में है उसको हम अस्तित्व कहेंगे, विद्यमानता है उसकी।
लेकिन जो जिज्ञासु प्रवृत्ति है वो होती है आपकी जानने की इच्छा, उसको हम अस्तित्व नहीं कह सकते। गतिमान होता है जो चल रहा है वो, उसको भी हम अस्तित्व नहीं कह सकते। नवीनता होता है नयापन, वो भी अस्तित्व नहीं है। तो हमारा जो पहला ऑप्शन है विद्यमानता, वो हमारा अस्तित्व शब्द का अर्थ है। अगला प्रश्न आपको पूछा गया है, नवीनता की यात्रा करने से हम परंपरागत प्रणालियों से विमुख हो रहे हैं, नवीनता के पक्षधर के रूप में इनकी आवश्यकता के लिए उपयुक्त तर्क है। तो यहाँ पर आपको ऑप्शन पूछा है कि जो नवीनता की यात्रा है, जो नएपन की यात्रा है, जो हमारी परंपरागत प्रणालियां थी उससे हम हट गए हैं, इसमें जो तर्क है वो क्या है कि जो नवीनता के जो पक्षधर के रूप में इसकी आवश्यकता है हमें। तो यहाँ पर चार ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है हमारी मानसिक स्थिति एक कीटाणु या विषय शारीरिक, मानसिक, चरित्रिक व राष्ट्र विकास के लिए है। तीसरा ऑप्शन है जो स्वतंत्र मानसिकता वाले होते हैं वो दूसरों की आवाज सुनते हैं। चौथा है कि हम जब हम चिंतन करते हैं तब नई बातें सामने आती है। अब जब आपने ध्यान से जो आपने पैराग्राफ पढ़ा होगा वहां पर आपने ध्यान दिया होगा जो हमारी मानसिक स्थिति एक कीटाणु या विषाणु की तरह है, वो कहा गया था कि हम जो है कोई नए काम नहीं करना चाहते हैं, इसलिए जो ये पहला ऑप्शन है वो यहाँ पर सही नहीं है। दूसरा ऑप्शन है कि हमारे शारीरिक, मानसिक, चारित्रिक और जो राष्ट्रीय विकास के लिए जो है वो नवीनता की यात्रा अच्छी है, वो नवीनता की यात्रा उसके लिए आवश्यक है, इसलिए जो है हमारा ऑप्शन नंबर दो सही उत्तर है। क्योंकि जो तीसरा ऑप्शन है वहां पर भी जो स्वतंत्र थे वो दूसरों की आवाज नहीं सुनते, वो अपने मन की आवाज सुनते हैं, अपने हृदय की आवाज सुनते हैं। तो जो चौथा ऑप्शन है वहां पर कहा गया था जब हम चिंतन करते हैं तब जो नई बातें सामने आती हैं, नई खोज हम कर सकते हैं, प्रश्न हमारे मन में उठते हैं जब हम चिंतन करेंगे। जब हम चिंतन ही नहीं करेंगे तो नवीनता आने की कोई बात ही नहीं हो सकती है। हमारा वो हमारा सही उत्तर है। प्रश्न नंबर चार आपसे कहा गया है कि लीक से हटकर सोच को विकसित करने के लिए आवश्यक है। यहाँ आपको चार ऑप्शन दिए हैं। पहला ऑप्शन है सुखमय व्यवस्था, दूसरा है हृदय की आवाज सुनना, तीसरा है अंतर्मन में सदैव जिज्ञासा और चौथा ऑप्शन है दर्शन और विज्ञान की दुनिया। तो यहाँ पर लीक से हटकर सोच को विकसित करने के लिए क्या आवश्यक है, इसके लिए है हमारा ऑप्शन नंबर तीन यानी अंतर्मन में सदैव जिज्ञासा। क्योंकि जब हमारे अंदर जो है हमेशा कुछ जानने की इच्छा लगी रहेगी तभी जो है हम अपने जो हमारे परंपरागत जो हमारी चीजें चली आ रही है उससे हटकर हम कुछ सोच सकते हैं। क्योंकि अगर जिज्ञासा ही नहीं होगी तो जो परंपरागत विधि चली आ रही है हम उसी में चले रहेंगे, उसी रास्ते पर चले रहेंगे और जब हम नए तरीके से सोचेंगे तब जाकर हम उस सोच से हटकर कुछ सोच सकते हैं। तो हमारा जो तीसरा ऑप्शन है वो हमारा सही उत्तर है। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है कि जिज्ञासा ही हमारे अस्तित्व के आधार की परिचायक है क्योंकि यह व्यक्ति को नए जमाने का वैज्ञानिक दर्शाती है। दूसरा ऑप्शन है शारीरिक व मानसिक रूप से क्रियाशील रखती है। तीसरा है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की उपयोगिता दर्शाती है और चौथा ऑप्शन है विश्वव्यापी स्तर पर स्थिति निर्धारित करती है। तो जिज्ञासा ही हमारे अस्तित्व का आधार की परिचायिका है क्योंकि ये क्या करती है, ये शारीरिक व मानसिक रूप से हमें क्रियाशील रखती है। हम शारीरिक रूप से स्वस्थ रहते हैं, मानसिक रूप से हम सोचने के लिए स्थिर रहते हैं, यानी जब हम मानसिक रूप से कुछ सोचने के लिए तैयार रहेंगे, जब हमारे अंदर जिज्ञासा होगी, तभी जो है हमारा अस्तित्व होगा। तो हमारा जो ऑप्शन नंबर दो है वो हमारा सही उत्तर है। तो इस तरह से हमने देखा कि किस तरह से आपको पैराग्राफ्स पढ़ने हैं और पहला जो प्रश्न है उसमें आपको दो पैराग्राफ दिए गए होंगे, आपको उसमें से एक चूज करना है और जिस भी पैराग्राफ को आप चूज करेंगे आप अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखेंगे, अपनी आंसर शीट में लिखेंगे कि आपने कौन सा पैराग्राफ चूज किया है। पहला किया है तो प्रश्न नंबर एक का गद्यांश एक, और अगर दूसरा क्या है तो प्रश्न नंबर एक का गद्यांश एक, और अगर दूसरा क्या है तो प्रश्न संख्या एक का गद्यांश दो। इस तरह से आप अपनी आंसर शीट में मेंशन करेंगे ताकि देखने वाले को अच्छे से पता चल जाए कि आपने कौन सा पैराग्राफ चूज किया है और आपने किस पैराग्राफ के आंसर जो। इसी तरह से क्वेश्चन नंबर दो आपको दिया गया होगा। क्वेश्चन नंबर दो में भी आपको इंस्ट्रक्शन दी गई है कि नीचे दो गद्यांश दिए गए हैं, किसी एक गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़िए और उस पर आधारित प्रश्नों के उत्तर सही विकल्प चुनकर लिखिए। तो यहाँ पर भी देखिए आपको वही इंस्ट्रक्शन दी गई है जो क्वेश्चन नंबर वन में दी गई थी कि आपको यहाँ पर भी दो गद्यांश दिए गए हैं, उसमें से आपको एक गद्यांश को ध्यान से पढ़ना है, उस पर अकॉर्डिंग जो आपको क्वेश्चंस दिए गए हैं उसके ऑप्शंस में से सही ऑप्शन आपने चूज करके उत्तर देना है। यहाँ पर भी ये क्वेश्चन जो है आपको पांच नंबर के लिए पूछा जाएगा, यानी जो आपके पांच क्वेश्चंस है उसके लिए आप एक एक अंक दिया गया है। तो यहाँ पर भी जब आप पहला गद्यांश अगर चूज करते हैं तो यहाँ पर भी आप यही मेंशन करेंगे अपने आंसर शीट में कि आपने प्रश्न संख्या दो का गद्यांश एक चूज किया है, आप उसके उत्तर जो है लिख रहे हैं। तो यहाँ पर हमारा जो गद्यांश है वो इस तरह से दिया गया है। जानवरों में गधा सबसे बुद्धिहीन समझा जाता है। हम जब किसी व्यक्ति को पहले दर्जे का बेवकूफ कहना चाहते हैं तो उसे कहते हैं। गधा सचमुच बेवकूफ है या उसके सीधेपन, उसकी निरापद सहिष्णुता ने उसे यह पदवी दे दी है, इसका निश्चय नहीं किया जा सकता। गाय सींग मारती है, ब्याई हुई गाय तो अनायास ही सिंहनी का रूप धारण कर दी है। कुत्ता भी बहुत गरीब जानवर है, लेकिन कभी-कभी उसे भी क्रोध आ ही जाता है। लेकिन गधे को कभी क्रोध करते नहीं सुना ना देखा। जितना चाहो उसे मारो, चाहे जितनी खराब सड़ी हुई घास सामने डाल दो, उसके चेहरे पर कभी असंतोष की छाया भी नहीं दिखाई देगी। बैसाख में चाहे एक आध बार कुलेल कर लेता हो, पर हमने तो उसे कभी खुश होते नहीं देखा। उसके चेहरे पर एक स्थायी विषाद छाया रहता है। सुख दुख हानि लाभ किसी दशा में भी उसे बदलते नहीं देखा। ऋषि मुनियों के जितने गुण हैं वह सभी उसमें पराकाष्ठा को पहुंच गए हैं, पर आदमी उसे बेवकूफ कहता है। सद्गुणों का इतना अनादर कहीं नहीं देखा, कदाचित सीधापन संसार के लिए उपयुक्त नहीं है। इस गद्यांश में जो है बताया गया है कि वो सच में बेवकूफ है या उसके सीधेपन और सहिष्णुता के कारण उसको ऐसा समझा जाता है। इस पैराग्राफ में उसी के बारे में कहा गया है। तो आगे हम प्रश्न पढ़ेंगे और प्रश्नों में जो है जो सही विकल्प हमें लगेगा, जो हमें सही ऑप्शन लगेगा हम उसको जो है चूज करेंगे सही उत्तर के लिए। तो पहला जो आपको क्वेश्चन पूछा गया है वो है, लेखक यह निश्चय नहीं कर पाता कि गधा बेवकूफ है या सीधा, क्योंकि उसके अनुसार। अब यहाँ पर जो है पहले ही कहा है कि जो लेखक है वो निश्चय नहीं कर पा रहा है, वो हमने पैराग्राफ में भी पढ़ा कि लेखक ये निश्चय नहीं कर पा रहा है कि गधा सच में बेवकूफ है या वो सीधा है, क्योंकि लेखक के अनुसार कैसा है गधा। ये चार ऑप्शन दिए गए हैं, आपने चूज करना है कि लेखक के अनुसार गधा कैसा है। पहला ऑप्शन है गधा अपने पराये की भावना से परे है। दूसरा है गधा क्रोध व कुलेल नहीं करता है। तीसरा है गधा सीधा व सहिष्णु होता है। चौथा है गधे के चेहरे पर हर्ष व विषाद होता है। तो लेखक के अनुसार हमने पैराग्राफ में पढ़ा कि गधा जो है वो सीधे पर हर्ष व विषाद होता है। तो लेखक के अनुसार हमने पैराग्राफ में पढ़ा कि गधा जो है वो सीधा व सहिष्णु होता है। तो हमारा जो ऑप्शन नंबर तीन है वो हमारा सही उत्तर होगा कि गधा सीधा व सहिष्णु होता है। दूसरा प्रश्न आपसे पूछा गया है, गधे में ऋषि मुनियों के कौन कौन से गुण देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर पैराग्राफ में हमने देखा कि गधे के गुणों को जो है ऋषि मुनियों के गुणों से जो है कंपेयर किया गया है। तो यहाँ पर पूछा गया है कि ऋषि मुनियों के ऐसे कौन से गुण हैं जो गधे में भी मिलते हैं। तो यहाँ चार ऑप्शन है, जप तप करना, समानता का भाव, असंतोष की भावना या कुलेल करना। तो यहाँ पर जो हमारा दूसरा ऑप्शन है समानता का भाव, वो हमारा सही उत्तर है, क्योंकि जब तप जो है वो गधा नहीं करता है। असंतोष की भावना गधे में नहीं होती है क्योंकि वो हमेशा संतोष दिखाता है, वो उसके साथ जैसा भी व्यवहार करो वो नहीं जो है असंतोषी कभी दिखता है। और कुलेल जो है वो गधा नहीं करता है, इसलिए जो है ये ऋषि मुनियों से नहीं मिलते हैं। ऋषि है वो भी समानता का भाव रखता है, इसलिए जो हमारा दूसरा ऑप्शन है वो हमारा सही उत्तर है। तीसरा जो प्रश्न है वो है, आशय स्पष्ट कीजिए, उसके चेहरे पर एक स्थायी विषाद छाया रहता है। इस पंक्ति का जो है हमने आशय स्पष्ट करना है कि गधे के चेहरे पर हमेशा एक स्थायी विषाद छाया रहता है, उसका आशय क्या है। चार ऑप्शन है, गधा सदैव चुप रहता है, उसे खुश होते हुए कभी नहीं देखा गया। दूसरा ऑप्शन है, गधे को बहुत बोझ ढोना पड़ता है, इसी कारण वह थक जाता है। तीसरा ऑप्शन है, आदमी द्वारा दुर्व्यवहार करने व बेवकूफ कहने के कारण गधा दुखी है। चौथा ऑप्शन है, गधे के प्रसन्न मुख पर सदैव स्थिर संतोष छाया रहता है। यहाँ पर जो तीन ऑप्शन है हमारे ख ग घ, ये जो है बिल्कुल गलत है क्योंकि इनका जो हमारा पैराग्राफ है उसमें चर्चा उसकी नहीं हुई है। तो जो पहला हमारा ऑप्शन है कि गधा सदैव चुप रहता है, उसे खुश होते हुए कभी नहीं देखा गया है, इसलिए जो है उसके चेहरे पर एक स्थायी विषाद सा छाया रहता है, वो ना कभी खुश होता है ना दुखी होता है, वो हमेशा पहला ऑप्शन है वो हमारा सही उत्तर है। चौथा प्रश्न आपसे पूछा गया है, गद्यांश में प्रस्तुत शब्दों छाया, निश्चय, अनायास के लिए क्रमशः उचित विलोम शब्द है। यहाँ पर जो है छाया, निश्चय और अनायास, इनके विलोम शब्द हमने चूज करने हैं और क्रमशः यानी क्रम के अनुसार। अब यहाँ चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, असंतोष, निश्चित, प्रयास। दूसरा ऑप्शन है शीतलता, अनिश्चित सायास। तीसरा ऑप्शन है धूप अनिश्चित सायास और चौथा ऑप्शन है वृक्ष अनिश्चित प्रयास। अब यहाँ पर देखिए, आपको पहले ही आप एक शब्द चूज कर लीजिए, छाया, यानी जो छाया शब्द है वो आपके प्रश्न में सबसे पहले है, तो अपने उत्तर में भी आप सबसे पहले छाया शब्द का जो है विलोम शब्द चूज कीजिए तो आपको अपना सही उत्तर मिल जाएगा। पहले में असंतोष है, छाया का विलोम शब्द असंतोष नहीं होता। शीतलता, छाया का विलोम शब्द शीतलता नहीं होता। धूप, छाया का विलोम शब्द धूप होता है, तो यह हमारा सही उत्तर हो सकता है। तो चौथा ऑप्शन भी देख लीजिए, छाया का जो देख लीजिए, छाया का जो विलोम शब्द है वृक्ष नहीं होता। इसका मतलब जो हमारा ग है वो हमारा सही उत्तर है, यानी तीसरा जो हमारा ऑप्शन है वो सही उत्तर है। छाया का विलोम शब्द हुआ धूप, निश्चय का विलोम शब्द हुआ अनिश्चित और अनायास का विलोम शब्द हुआ सायास। तो हमारा तीसरा जो ऑप्शन है वो सही उत्तर है। आपसे पांचवा प्रश्न पूछा गया है, सीधापन संसार के लिए उपयुक्त नहीं है, लेखक का यह कथन व्यक्त करता है कि। अब जो यहाँ पर लेखक का एक कथन दिया गया है कि जो सीधापन है वो संसार के लिए उपयुक्त नहीं है, सही नहीं है, इसका क्या अर्थ है? तो यहाँ चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है उसका गधे के प्रति गहरा लगाव है, यानी लेखक का गधे के प्रति गहरा लगाव है, इसलिए उन्होंने कहा है कि जो सीधापन है वो संसार के लिए उपयुक्त नहीं है, ये बिल्कुल गलत है। दूसरा है समाज में गधे को भी स्थान मिलना चाहिए, ये भी गलत है। तीसरा है गधा निरापद सहिष्णु सीधा साधा होता है, ये भी सही है, लेकिन सीधेपन संसार के लिए उपयुक्त नहीं है, इसके साथ कोई लेन देन नहीं है। जो चौथा ऑप्शन है वे सद्गुणों के अनादर के लिए चिंतित हैं। लेखक के इस पंक्ति को कहने का अर्थ ही यहाँ पर यह है कि वे ये बताना चाहते हैं कि जो सीधापन है वो संसार के लिए इसलिए उपयुक्त नहीं है क्योंकि जो सीधापन है वो एक सद्गुण है, वो एक अच्छी आदत है, वो एक अच्छा गुण है, लेकिन लोग जो है उसका अनादर करते हैं, उसे जो है गाली की तरह देते हैं। जैसे गधा जो है किसी बेवकूफ के लिए प्रयोग किया जाता है, लेकिन वो सीधा है, इसका जो अर्थ ये हुआ कि वो जो है उसके गुण का अनादर कर रहे हैं। तो सद्गुणों के लिए जो लेखक हैं वो चिंतित हैं, इसलिए उन्होंने इस पंक्ति का यूज किया है। तो जो हमारा चौथा जो हमारा ऑप्शन है वो हमारा सही उत्तर होगा। इस तरह से जो है हमने जो सही ऑप्शंस हैं वो हमने चूज किए हैं अपने पैराग्राफ को समझते हुए। अब इसी प्रश्न में जो है आपको दूसरा पैराग्राफ दिया गया होगा अथवा करके जो है आपको इंस्ट्रक्शंस दी गई होगी, वही इंस्ट्रक्शन जो है आपने फॉलो करनी है। अगर आपने दूसरा पैराग्राफ से यहाँ पर कहा गया है कि अगर आपने दूसरे प्रश्न का दूसरा पैराग्राफ चूज किया है तो आप अपने आंसर शीट में लिखेंगे कि आपने प्रश्न संख्या दो का जो है गद्यांश नंबर दो चूज किया है, आप गद्यांश नंबर दो के उत्तर दे रहे हैं। और यहाँ पर नीचे एक और इंस्ट्रक्शन है कि आपको गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़ना है और उसके जो प्रश्न है उसके सही विकल्प जो है वो चूज करके लिखने हैं। आपको सिर्फ इतना ध्यान रखना है कि अगर आपने पहला गद्यांश चूज किया तो आप गद्यांश नंबर एक लिखेंगे, अगर दूसरा किया है तो प्रश्न संख्या दो का गद्यांश नंबर दो लिखेंगे। हम जो है यहाँ पर दूसरा जो पैराग्राफ है वो पढ़ लेते हैं कि आपको क्या दिया गया है।
साहित्य की शाश्वत का प्रश्न एक महत्वपूर्ण प्रश्न है। क्या साहित्य शाश्वत होता है? यदि हाँ तो किस मायने में? क्या कोई साहित्य अपने रचना काल के सौ वर्ष बीत जाने पर भी उतना ही प्रासंगिक रहता है जितना वह अपनी रचना के समय था? अपने समय या युग का निर्माता साहित्यकार क्या सौ वर्षों बाद की परिस्थितियों का भी युग निर्माता हो सकता है? समय बदलता रहता है, बाद की परिस्थितियों का भी युग निर्माता हो सकता है। समय बदलता रहता है, परिस्थितियां और भावबोध बदलते हैं, साहित्य बदलता है और इसी के समानांतर पाठक की मानसिकता और अभिरुचि भी बदलती है। अतः कोई भी कविता अपने सामायिक परिवेश के बदल जाने पर ठीक वही उत्तेजना पैदा नहीं कर सकती जो उसने अपने रचना काल के दौरान की होगी। कहने का तात्पर्य यह है कि एक विशेष प्रकार के साहित्य के श्रेष्ठ अस्तित्व मात्र से वह साहित्य हर युग के लिए उतना ही विशेष आकर्षक रहे, यह आवश्यक नहीं है। यही कारण है कि वर्तमान युग में इंगला पिंगला, सुषुमसना, अनहद नाद आदि पारिभाषिक शब्दावली मन में विशेष भावोत्तेजना नहीं करती। साहित्य की श्रेष्ठता मात्र ही उसके नित्य आकर्षक का आधार नहीं है। उसकी श्रेष्ठता का युग युगीन आधार है वे जीवन मूल्य तथा अपने अनंत कलात्मक की स्वतंत्रता तथा उच्चतर मानव विकास के लिए पथ प्रदर्शक का काम करती है। पुराने साहित्य का केवल वही श्री सौंदर्य हमारे लिए ग्राह्य होगा जो नवीन जीवन मूल्यों के विकास में सक्रिय सहयोग दे अथवा स्थिति रक्षा में सहायक हो। कुछ लोग साहित्य की सामाजिक प्रतिबद्धता को अस्वीकार करते हैं। वे मानते हैं कि साहित्यकार निरपेक्ष होता है और उस पर कोई भी दबाव आरोपित नहीं होना चाहिए, किंतु वे भूल जाते हैं कि साहित्य के निर्माण की मूल प्रेरणा मानव जीवन में ही विद्यमान रहती है। जीवन के लिए ही उसकी सृष्टि होती है। तुलसीदास जब सवाह सुखाय काव्य रचना करते हैं तब अभिप्राय यह नहीं रहता कि मानव समाज के लिए इस रचना का कोई उपयोग नहीं है, बल्कि उनके अंतःकरण में संपूर्ण संसार की सुख भावना एवं हित कामना सन्निहित रहती है। वे साहित्यकार अपने संपूर्ण व्यक्तित्व को कर देता है, उसी के हाथों स्थायी एवं प्रेरणाप्रद साहित्य का सृजन हो सकता है। इस पैराग्राफ में जो है साहित्य के बारे में बताया गया है कि जो साहित्य है वो जैसे आज जो अब निर्माण हो रहा है उसका, वो जो है आज की परिस्थितियों के अनुकूल लिखा गया होगा। उसका ये ज़रूरी नहीं है कि सौ साल बाद भी जो है वो उतना ही प्रसिद्ध होगा, क्योंकि वो आज की परिस्थितियों के अनुसार लिखा गया है। जो साहित्यकार है वो सौ साल बाद के जो भविष्य में होने वाली घटनाएं हैं उनको जो है नहीं लिख सकता है, उसकी परिस्थितियों का वो अंदाज़ा नहीं लगा सकता है, ये यहाँ पर बताया गया है। तो यहाँ पर जो है आपको समझने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि इसमें भी बहुत सारे जो है वो डिफ़िकल्ट वर्ड्स जो हैं वो दिए गए हैं। तो आप जो है ध्यान से इस पैराग्राफ को पढ़ें, तभी जो है आप इनके प्रश्नों के उत्तर दे सकते हैं।
तो अब जो है हम प्रश्नों पर आते हैं। पहला प्रश्न आपसे पूछा गया है, साहित्य की श्रेष्ठता का निर्धारण सुनिश्चित करता है। आपसे पूछा गया है, साहित्य की श्रेष्ठ सुनिश्चित करता है कि वह। अब जो साहित्य है उसकी श्रेष्ठता क्या, किस बात पर निर्धारित की जाती है, ये यहाँ पर आपको ऑप्शंस में से चूज करने हैं। पहला ऑप्शन है व्यक्ति को बहुमुखी प्रतिभा का धनी बनाता है। दूसरा ऑप्शन है लोक व्यवहार की परिकाष्ठा पर प्रतिक्रिया देता है। तीसरा ऑप्शन है सांस्कृतिक व ऐतिहासिक विरासत को बाधित करता है। चौथा है पथ प्रशस्त कर मूल्यों का समावेशन करके कला भाव जगाता है। तो यहाँ पर जो चौथा ऑप्शन है वो हमारा सही उत्तर है, क्योंकि साहित्य वही श्रेष्ठ कहलाया जाएगा जो दूसरों को रास्ता दिखाए, जो मूल्यों को जो है साक्षात्कार करे, जो मूल्यों का समावेशन करके जो है हमारी जो कला भावना है उसको जागृत करे। तो ये जो है हमारा जो ऑप्शन नंबर चार है वो हमारा सही उत्तर है। दूसरा हमारा जो प्रश्न है वो है नवीन जीवन मूल्यों के विकास में सक्रिय सहयोग से आशय है। जो हम यहाँ पर लेखक ने कहा है जो नवीन जीवन मूल्य है उसके विकास में जो है, यानी उससे क्या आशय है लेखक का, तो यहाँ चार ऑप्शन है। संवाद सुखाय की कामना कर आगे बढ़ना। दूसरा ऑप्शन है श्री सौंदर्य को प्राथमिकता देकर आगे बढ़ना। तीसरा ऑप्शन है नवाचार व मूल्यों को आत्मसात कर आगे बढ़ना। चौथा ऑप्शन है वर्तमान में साहित्य के माध्यम से आगे बढ़ना। तो जो तीसरा ऑप्शन है हमारा नवाचार व मूल्यों को आत्मसात कर आगे बढ़ना, क्योंकि जो नवीन जीवन के मूल्यों का विकास है वो सक्रिय सहयोग तभी होगा जब जो नवीन जो हमारे मूल्य हैं उसको आत्मसात कर हम आगे बढ़े। तो जो तीसरा ऑप्शन है वो हमारा सही उत्तर होगा। तीसरा प्रश्न है, कोई साहित्य अपने रचना काल से सौ वर्ष बीत जाने पर उतना ही प्रासंगिक रहता है, कथन के आधार पर उचित तर्क है। यानी उचित तर्क कौन सा है इसमें से कि जो साहित्य है वो अपने रचना काल के सौ वर्ष बीत जाने पर भी उतना ही प्रासंगिक रहता है। तो यहाँ पर चार ऑप्शन है। पहला है साहित्य की श्रेष्ठता मात्र ही उस ही उसके नित्य आकर्षक आधार नहीं है। दूसरा है संपूर्ण साहित्य का स्थायी व स्पष्ट आधार नहीं है। तीसरा ऑप्शन है लोक कल्याणकारी स्थायी व प्रेरणाप्रद साहित्य होने की दशा में। और चौथा ऑप्शन है पारिभाषिक शब्दावली अथवा स्पष्टीकरण करने की दशा में। तो यहाँ पर जो हमारा तीसरा ऑप्शन है वो हमारा सही उत्तर होगा, क्योंकि जो साहित्य है वो अपनी रचना काल के सौ वर्ष बीत जाने के बाद भी जो है तभी प्रासंगिक हो सकता है जब उसमें जो है लोक कल्याणकारी जो उसकी मूल्य हैं वो उसमें हो, स्थायी व प्रेरणाप्रद जो साहित्य है जब वो ऐसी दशा में हो कि वो लोगों को प्रेरणा दे रहा है और वो स्थायी है, अपने जो उनका लोक कल्याण का जो स्थिति है वो स्थायी है इस साहित्य में, तभी जो है वो साहित्य सौ साल बाद भी जो है उतना ही प्रसिद्ध होगा, उतना ही लोगों द्वारा उसको प्रेम किया जाएगा। तो जो हमारा तीसरा ऑप्शन है वो हमारा सही उत्तर है। चौथा प्रश्न है साहित्य है वो हमारा सही उत्तर है।
चौथा प्रश्न है, साहित्य का निरपेक्ष होता है और उस पर कोई भी दबाव आरोपित नहीं होना चाहिए। कथन किस मनोवृत्ति को प्रकट करता है, यानी किस मन की दशा को प्रकट करता है ये कि जो साहित्यकार है वो निरपेक्ष होता है और उस पर कोई दबाव भी जो आरोपित नहीं होता। चार ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है सामाजिक कार्यकर्ता की विचारधारा, दूसरा ऑप्शन है साहित्य की शाश्वत क्रियाशील विचारधारा, तीसरा ऑप्शन है समाज के प्रति वचनबद्धता का आभार और चौथा है निरपेक्ष व्यक्तियों के साक्षात्कार। चौथा ऑप्शन है निरपेक्ष व्यक्तियों की सकारात्मकता। तो जो तीसरा ऑप्शन है हमारा समाज के प्रति वचनबद्धता का आभार, वो हमारा सही उत्तर होगा, क्योंकि जो साहित्यकार है वो जो है समाज के प्रति वचनबद्ध होता है, वो जो है समाज के लिए कल्याणकारी चीजें सोचता है, प्रेरणाप्रद जो चीजें होती है वो सोचता है, उसको जो है अपने साहित्य को सौ वर्षों बाद भी जो है प्रासंगिक रखने के लिए इन चीजों के साथ वचनबद्ध रहना पड़ता है, समाज के साथ वचनबद्ध रहना पड़ता है, उस पर आभार होता है इन चीजों का। पांचवा प्रश्न है, गद्यांश में प्रस्तुत मानव जीवन समस्त पद का विग्रह व समास भेद होगा। इस गद्यांश में जो है आपको एक समस्त पद दिया गया है मानव जीवन, आपने उसका विग्रह और समास भेद जो है वो चूज करना है। चार ऑप्शन है, मानव या जीवन द्वंद्व समास, दूसरा ऑप्शन है मानव का जीवन तत्पुरुष समास, तीसरा ऑप्शन है मानव रूपी जीवन द्विगु समास और चौथा ऑप्शन है मानव जो जीवन जीता है अव्ययी भाव समास। तो जो हमारा दूसरा ऑप्शन है वो हमारा सही उत्तर होगा, क्योंकि जो मानव जीवन है उसका विग्रह होता है मानव का जीवन और इसका जो समास भेद है वो है तत्पुरुष समास और दूसरा ऑप्शन हमारा सटीक उत्तर है, तो दूसरा ऑप्शन हमारा सही उत्तर होगा। तो ये था हमारा खंड क यानी गद्यांश वाला भाग। इसमें आपको दो प्रश्न पूछे गए थे, चार इसमें जो गद्यांश थे उसमें से आपको दो गद्यांश चूज करने थे, यानी पहले प्रश्न में दो गद्यांश थे, वहां से आपको एक गद्यांश चूज करना था और दूसरे प्रश्न में भी दो गद्यांश दिए गए थे में रखना है और जो यहाँ पर निर्देश आपको दिए गए थे उनको फॉलो करना है। उत्तर पुस्तिका में आपने अपनी आंसर शीट में जो है कोई गलती नहीं करनी है। आप जिस गद्यांश को चूज करेंगे आप अपने प्रश्न के आगे उसी गद्यांश का नंबर लिखेंगे, यानी अगर आपने पहले प्रश्न में दूसरा गद्यांश चूज किया है तो आप प्रश्न संख्या एक गद्यांश दो इस तरह से लिखेंगे और दूसरे प्रश्न में भी अगर आपने पहला गद्यांश चूज किया है तो प्रश्न नंबर दो गद्यांश एक इस तरह से आप जो है अपने आंसर शीट में जरूर मेंशन करेंगे। ये आपने खंड क में खास तौर पर ध्यान में रखना है। अब हम आगे जो है खंड ख देखेंगे, यानी खंड ख जो है वो होगा व्यवहारिक व्याकरण, यानी यहाँ पर जो है अब ग्रामर पोर्शन चलेगा। ग्रामर पोर्शन से आपको यहाँ पर प्रश्न पूछे जाएंगे। तो खंड ख में जो पहला प्रश्न है वो है प्रश्न नंबर तीन, उसमें आपको निम्नलिखित पांच भागों में से किन्हीं चार प्रश्नों के सही उत्तर वाले विकल्प चुनिए। अब यहाँ पर देखिए आपको पहले ही इंस्ट्रक्शन दी गई है कि जो प्रश्न नंबर तीन है उसमें पांच भाग है, यानी यहाँ पर आपको पांच प्रश्न की जो प्रश्न नंबर तीन है उसमें पांच भाग है, यानी यहाँ पर आपको पांच प्रश्न पूछे गए हैं, लेकिन आपने चार प्रश्न करने हैं। यहाँ पर आपको ऑप्शन दिया गया है, यानी पाँच में से आपने चार प्रश्न चूज करने हैं जिनके आप सही उत्तर दे सकते हैं, आपने वही चूज करने हैं। और आपने ध्यान रखना है कि जब आप आंसर शीट में लिखें तो आप अपने प्रश्न के आगे जो आप क्वेश्चन चूज कर रहे हैं आप उसी का नंबर डालेंगे, वरना आपको अंक नहीं मिल सकते हैं, आपके जो अंक है वो कट सकते हैं। इसलिए आपको अपने आंसर शीट में लिखते हुए ध्यान रखना है। उदाहरण के तौर पर अगर आप प्रश्न नंबर तीन का पहला प्रश्न चूज कर रहे हैं तो आप प्रश्न नंबर तीन आगे एक लिखेंगे। अगर आप दूसरा छोड़कर तीसरा चूज कर रहे हैं तो आप दूसरा नहीं लिखेंगे, आप प्रश्न नंबर तीन दूसरे की जगह तीन लिखेंगे, यानी आप तीसरा जो प्रश्न है वो चूज कर रहे हैं। जो प्रश्न चूज करेंगे आप उसी का अंक डालेंगे। तो अब हम आते हैं अपने प्रश्नों पर। प्रश्न नंबर एक है, तंतारा की तलवार एक विलक्षण रहस्य में से संज्ञा पदबंध छांटिए। यहाँ पर आपको एक वाक्य दिया गया है, आपने यहाँ से संज्ञा पदबंध छांटना है कि इसमें संज्ञा पदबंध कौन सा है। यहाँ पर चार ऑप्शन है, तलवार एक, दूसरा ऑप्शन है तंतारा की तलवार, तीसरा ऑप्शन है रहस्य थी, चौथा ऑप्शन है विलक्षण रहस्य। अब संज्ञा पदबंध में आपको पता होना चाहिए संज्ञा पदबंध कौन सा होता है। संज्ञा यानी जिसमें व्यक्ति, स्थान या वस्तु का नाम हो। तो यहाँ पर आप पहले ही आप चूज कर लीजिए कि कौन से ऑप्शन में जो है किसी व्यक्ति का नाम है या स्थान का नाम है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर दो में तंतारा की तलवार, यहाँ पर जो है संज्ञा पदबंध है, क्योंकि बाकी जो है वो संज्ञा के आसपास भी नहीं है, इसलिए जो हमारा दूसरा ऑप्शन है वो हमारा सही उत्तर होगा। तंतारा की तलवार इस जो वाक्य है उसमें संज्ञा पदबंध है, तो दूसरा ऑप्शन हमारा सही उत्तर है। प्रश्न नंबर दो, कबूतर परेशानी में इधर उधर फड़फड़ा रहे थे, रेखांकित पदबंध का प्रकार है। तो यहाँ पर देखिए रेखांकित कौन से शब्द हैं, वो है इधर उधर। तो जो जो इधर उधर है उसमें कौन सा पदबंध है ये आपने चूज करना है। चार ऑप्शन है, सर्वनाम पदबंध, क्रिया पदबंध, क्रिया विशेषण पदबंध या विशेषण पदबंध। तो इधर उधर क्या है, जो क्रिया है उसकी विशेषता है इधर उधर, क्योंकि जो कबूतर है वो फड़फड़ा रहे थे, फड़फड़ा रहे थे, ये हुई क्रिया। और कैसे फड़फड़ा रहे थे, इधर उधर फड़फड़ा रहे थे, ये क्या हुई, क्रिया की विशेषता। तो क्रिया की विशेषता का अर्थ हुआ यहाँ पर क्रिया विशेषण पदबंध है। तो जो हमारा तीसरा ऑप्शन है क्रिया विशेषण पदबंध, वो हमारा सही उत्तर होगा। तीसरा प्रश्न है, बढ़ती हुई आबादियों ने समुद्र को पीछे सरकाना शुरू कर दिया है, रेखांकित पदबंध का प्रकार है। यहाँ पर जो रेखांकित शब्द है वो कौन से है, कर दिया है। तो जो कर दिया है वो क्या है, वो क्रिया है, यानी यहाँ पर क्रिया पदबंध होगा। तो यहाँ पर हमें जो ऑप्शन दिए गए हैं उसमें से क्रिया पदबंध हमारा तीसरा ऑप्शन है, तो हमारा तीसरा ऑप्शन सही उत्तर होगा। चौथा आपको प्रश्न पूछा गया है, तंतारा दिन भर के अथक परिश्रम के बाद समुद्र किनारे टहलने अथक परिश्रम के बाद समुद्र किनारे टहलने निकल पड़ा, रेखांकित पदबंध का भेद है। तो यहाँ पर जो रेखांकित पदबंध है वो कौन सा है, परिश्रम के बाद, परिश्रम के बाद जो है वो कौन सा पदबंध है वो हमने चूज करना है। चार ऑप्शन है, क्रिया विशेषण पदबंध, विशेषण पदबंध, क्रिया पदबंध या संज्ञा पदबंध। तो यहाँ पर परिश्रम के बाद वो क्या है, जैसे टहलने निकल पड़ा, ये क्या है, टहलने निकल पड़ा क्रिया है।
और कैसे निकल पड़ा? परिश्रम के बाद निकल पड़ा। तो ये क्या हो गया? ये क्रिया की विशेषता हो गई। तो क्रिया की विशेषता का अर्थ हुआ क्रिया विशेषण पदबंध। तो यहाँ पर जो हमारा पहला ऑप्शन है क्रिया विशेषण पदबंध, वो हमारा सही उत्तर होगा। पांचवा प्रश्न है, तंतारा एक नेक और मददगार व्यक्ति था। वाक्य में रेखांकित पदबंध का भेद है। तो यहाँ पर जो रेखांकित पदबंध है वो है नेक और मददगार। और नेक और मददगार क्या है? उसका हमने पदबंध चूज करना है। चार ऑप्शन है, विशेषण पदबंध, संज्ञा पदबंध, क्रिया पदबंध या क्रिया विशेषण पदबंध। तो नेक और मददगार वो क्या है? ये विशेषता है। किसकी विशेष? यहाँ पर विशेषण पदबंध है। तो यहाँ पर जो हमारा ऑप्शन नंबर क है, यानी जो पहला ऑप्शन है वो हमारा सही उत्तर होगा, यानी नेक और मददगार में क्या है? विशेषण पदबंध है। तो जो हमारा तीसरा प्रश्न है वहां पर आपने देखा कि बेसिकली वहां पर जो है पदबंध पूछे जाते हैं। तो पदबंध को अच्छे तरह से क्लियर करने के लिए आप हमारे चैनल पर जो है पदबंध से रिलेटेड वीडियो देख सकते हैं। वहां पर आपको पदबंध सारे क्लियर हो जाएंगे, अच्छे से समझ आ जाएंगे और वहां से जो है आपको इस प्रश्न को करने में बहुत सहायता प्राप्त होगी। तो हम रिकमेंड करेंगे कि आप हमारे वीडियो पे जाकर पदबंध की वीडियोस देखें ताकि आपको इस प्रश्न को करने में सहायता प्राप्त हो। अगला हमारा प्रश्न है, निम्नलिखित पांच भागों में से किन्हीं चार प्रश्नों के सही उत्तर वाले विकल्प चुनिए। यहाँ पर भी प्रश्न नंबर चार में आपको पांच भाग दिए गए हैं, पांच प्रश्न दिए गए होंगे। यहाँ पर भी आपको चॉइस दी गई है कि पांच में से आप कोई भी जो है चार भाग चूज कर सकते हैं, चार प्रश्न चूज कर सकते हैं। आपको लगता है कि आप अच्छे से लिख सकते हैं, उनके उत्तर आप सही दे सकते हैं। तो यहाँ पर भी आपको चार प्रश्न जाएगा। तो प्रश्न नंबर चार का पहला प्रश्न है, बड़े भाई साहब ने भी उसी उम्र में पढ़ना शुरू किया था जब मैंने शुरू किया था। रचना की दृष्टि से वाक्य है। यहाँ पर आपको वाक्य चूज करना है कि कौन सा वाक्य है। आपको चार ऑप्शन है, सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य, मिश्रित वाक्य या विधानवाचक वाक्य। तो यहाँ पर आप ध्यान से पढ़ें कि बड़े भाई साहब ने भी उसी उम्र में पढ़ना शुरू किया था जब मैंने शुरू किया था। तो ये क्या है? ये एक सरल वाक्य है। इसमें कोई भी बीच में कोई संयुक्त रूप से जो है कोई शब्द चूज नहीं हुए हैं, कोई मिश्रित वाक्य नहीं है, इसमें कोई विधानवाचक शब्द का प्रयोग नहीं किया गया है। तो ये क्या है? एक सरल वाक्य है। तो इसलिए हमारा जो पहला ऑप्शन है वो हमारा सही उत्तर होगा। दूसरा प्रश्न आपसे पूछा गया है, वामीरो कुछ सचेत हुई और घर की तरफ दौड़ी। इस संयुक्त वाक्य को परिवर्तित करने पर सरल वाक्य होगा। ये जो है आपको संयुक्त वाक्य दिया गया है क्योंकि इसमें और शब्द का प्रयोग हुआ है, तो दो शब्द जो है वो मिल रहे हैं, ये संयुक्त वाक्य है। इसको हमने सरल वाक्य में कन्वर्ट करना है और आपको चार ऑप्शन दिए हैं कि उसमें इन उसमें इनका जो है सरल वाक्य क्या होगा। पहला ऑप्शन है, जैसे ही वामीरो सचेत हुई वैसे ही वह घर की तरफ दौड़ी। दूसरा वाक्य है, वामीरो कुछ सचेत हुई और अपने घर की तरफ दौड़ी। तीसरा है, वामीरो कुछ सचेत होने पर घर की तरफ दौड़ी। और चौथा है, सचेत वामीरो हुई और घर की तरफ दौड़ी। तो यहाँ पर जो सरल वाक्य है वो है ऑप्शन नंबर तीन, यानी वामीरो कुछ सचेत होने पर घर की तरफ दौड़ी। तो हमारे दूसरे प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन नंबर थ्री।
प्रश्न नंबर तीन, निम्नलिखित वाक्यों में मिश्र वाक्य है। आपने यहाँ पर चार ऑप्शंस में से चूज करना है कि मिश्र वाक्य इनमें से कौन सा है। पहला ऑप्शन है, मेरे और भाई साहब के बीच अब केवल एक दर्जे का अंतर और रह गया। दूसरा ऑप्शन है, आखिर आदमी को कुछ तो अपनी पोजीशन का ख्याल रखना चाहिए। तीसरा ऑप्शन है, जब से माताजी ने प्रबंध अपने हाथ में ले लिया है तब से घर में लक्ष्मी आ गई है। चौथा ऑप्शन है, मेरे रहते तुम बेराह ना चलने पाओगे। तो यहाँ पर क्या है, तो यहाँ पर क्या है, हमने मिश्र वाक्य चूज करना है कि इनमें से मिश्र वाक्य कौन सा है। तो जो ऑप्शन नंबर थ्री है वो हमारा मिश्र वाक्य है, क्योंकि यहाँ पर जो है दो वाक्य जुड़ रहे हैं कि जब से माता जी ने प्रबंध अपने हाथ में ले लिया है तब से घर में लक्ष्मी आ गई है। जब से, तब से जैसे शब्दों का प्रयोग जहां पर होता है वो मिश्र वाक्य होते हैं। तो हमारा ऑप्शन नंबर थ्री जो है वो हमारा सही उत्तर है। चौथा प्रश्न है, सूरज निकला और प्रकाश हो गया, रूपांतरित करने पर वाक्य का सरल रूप होगा। तो जो ये वाक्य है ये हमारा संयुक्त वाक्य है, इसका हमने सरल रूप जो है वो चूज करना है। चार ऑप्शन है, जैसे ही सूरज निकला वैसे ही प्रकाश हो गया। दूसरा ऑप्शन है, सूरज निकलते ही प्रकाश हो गया। तीसरा ऑप्शन है, जब सूरज निकलता है तब प्रकाश होता है। और चौथा ऑप्शन है, सूरज निकला अतएव प्रकाश हो गया। यहाँ पर जो दूसरा ऑप्शन है, सूरज निकलते ही प्रकाश हो गया, वो हमारा सरल रूप होगा, सूरज निकला और प्रकाश हो गया का। तो हमारा दूसरा जो ऑप्शन है वो सही, दूसरा जो ऑप्शन है वो सही उत्तर है। पांचवा प्रश्न आपसे पूछा गया है, एक जमाना था कि लोग आठवां दर्जा पास करके नायब तहसीलदार हो जाते थे, रचना दृष्टि से वाक्य है। यहाँ पर आपको एक वाक्य दिया गया है, आपने अपने ऑप्शंस में से चूज करना है कि ये कौन सा वाक्य है। तो यहाँ पर वाक्य के जो ऑप्शंस है वो है सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य, मिश्र वाक्य या सामान्य वाक्य। तो यहाँ पर आप एक बार फिर से जो है अपना प्रश्न पढ़ लीजिए कि एक जमाना था कि लोग आठवां दर्जा पास करके नायब तहसीलदार हो जाते थे। यहाँ पर क्या है कि शब्द का प्रयोग हुआ है तो ये मिश्र वाक्य होगा। तो जो हमारा तीसरा ऑप्शन है वो हमारा सही उत्तर होगा। इस प्रश्न को अच्छे से करने के लिए आप हमारी रचना की दृष्टि से वाक्य भेद वाली वीडियो देख सकते हैं, वहां से आपको रचना की दृष्टि से वाक्य भेद वो अच्छे से क्लियर हो जाएंगे और इस प्रश्न को करने में आपको सरलता प्राप्त होगी, आप आसानी से जो है इस प्रश्न के उत्तर दे पाएंगे। उस वीडियो का लिंक जो है हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया, वाली वीडियो देख सकते हैं और अपने इस टॉपिक को प्रिपेयर कर सकते हैं। अगला आपको प्रश्न है, निम्नलिखित छह भागों में से किन्हीं चार प्रश्नों के सही उत्तर वाले विकल्प चुनिए। यहाँ पर आपको प्रश्न नंबर पांच में जो है छह भाग दिए गए हैं, यानी छह प्रश्न दिए गए हैं, उसमें से आपको चार प्रश्न चूज करने हैं। यहाँ पर आपको दो जो प्रश्न है वो छोड़ने की छूट है, आपको चार ऑप्शन चूज करने हैं अपने छह प्रश्नों में से।
तो आपको जो पहला प्रश्न है वो दिया गया है, गुरु दक्षिणा शब्द के सही समास विग्रह का चयन कीजिए। जो गुरु दक्षिणा शब्द है उसका समास विग्रह क्या होगा, ये आपने चूज करना है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, गुरु से दक्षिणा तत्पुरुष समास, दूसरा ऑप्शन है गुरु का दक्षिणा तत्पुरुष समास, और तीसरा ऑप्शन है गुरु की दक्षिणा तत्पुरुष समास, और चौथा ऑप्शन है गुरु के लिए दक्षिणा तत्पुरुष समास। तो जो गुरु दक्षिणा होती है उस शब्द का समास विग्रह होता है गुरु के लिए दक्षिणा, और उसका जो समास है वो जो समास है वो होता है तत्पुरुष समास। तो जो हमारा चौथा ऑप्शन है वो हमारा सही उत्तर होगा। दूसरा प्रश्न है, यथा समय शब्द किस समास का उदाहरण है? यथा समय जो है वो कौन से समास का उदाहरण है, ये आपने चूज करना है। चार हमारे पास ऑप्शन है, कर्मधारय समास, बहुव्रीहि समास, अव्ययी भाव समास, तत्पुरुष समास। तो जो यथा समय शब्द है वो होगा अव्ययी भाव समास का उदाहरण, यानी तीसरा ऑप्शन हमारा सही उत्तर है। तीसरा प्रश्न आपको पूछा गया है, अष्टाध्यायी शब्द के लिए सही समास विग्रह का चयन कीजिए। चार ऑप्शन है, आठ अध्यायों का समाहार द्विगु समास, दूसरा ऑप्शन है आठ हैं जो अध्याय बहुव्रीहि समास, तीसरा है अष्ट और अध्याय द्वंद्व समास, और चौथा ऑप्शन है अष्ट के अध्याय तत्पुरुष समास। तो जो अष्टाध्यायी शब्द है उसका सही समास विग्रह होता है आठ अध्यायों का समाहार और उसका समास होता है द्विगु समास, जो हमारा option number option number one हमारा सही उत्तर हुआ। प्रश्न नंबर चार, आशा को लांघ कर गया हुआ का समस्त पद है। आपको जो एक यहाँ पर समास विग्रह दिया गया है, आशा को लांघ कर गया हुआ, उसका समस्त पद आपने चूज करना है। चार ऑप्शन है, आश लांघ, आशातीत, आशावान या आशागत। तो यहाँ पर जो दूसरा ऑप्शन है आशातीत, वो हमारा सही उत्तर होगा, यानी आशातीत का समास विग्रह होता है आशा को लांघ कर गया हुआ। प्रश्न नंबर पांच, सज्जन समस्त पद का विग्रह होगा। सज्जन जो शब्द है वो एक समस्त पद है और उसका समास विग्रह क्या होगा? चार ऑप्शन है, सद है जो जन, दूसरा है सत है जो जन, तीसरा है अच्छा है जो पुरुष, और चौथा है सत के समान जन। तो यहाँ पर जो हमारा ऑप्शन नंबर दो है सत है जो जन, वो हमारा सही उत्तर होगा सज्जन शब्द का, यानी सज्जन का समास विग्रह होगा सत है जो जन। है बाकायदा शब्द के लिए सही समास विग्रह का चयन कीजिए। जो बाकायदा शब्द है उसका समास विग्रह आपने चूज करना है। चार ऑप्शन है, कायदे के अनुसार अव्ययीभाव समास, कायदे के बिना अव्ययीभाव समास, कायदे ही कायदे अव्ययीभाव समास, या कायदे के द्वारा कृत तत्पुरुष समास। तो यहाँ पर जो हमारा पहला ऑप्शन है कायदे के अनुसार अव्ययीभाव समास, वो हमारा सही उत्तर है, क्योंकि कायदे के अनुसार जो समास विग्रह है उसका समस्त पद होता है बाकायदा। तो हमारा पहला जो ऑप्शन है वो हमारा सही उत्तर है।
तो बेसिकली जो प्रश्न नंबर पाँच है वो आपका आधारित होता है समास पर, और समास पर भी जो है हमने पहले ही अपने चैनल पर वीडियोस अपलोड की हुई है। तो अगर आप समास के ऊपर जो है अपने प्रश्नों के हल जानना चाहते हैं, समास पर जो है अपने टॉपिक को क्लियर करना चाहते हैं, तो आप हमारे चैनल पर सर्च कर सकते हैं, या समास की वीडियो का लिंक भी हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, वहां से भी जो है आप समास के वीडियो जा सकते हैं, वहां से आप समास पर अपने जो डिफिकल्टीज हैं उन्हें क्लियर कर सकते हैं। आते हैं अपने अगले प्रश्न पर। हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित पांच में से किन्हीं चार प्रश्नों के उत्तर निर्देशानुसार दीजिए तथा सर्वाधिक उपयुक्त विकल्प का चयन कीजिए। प्रश्न नंबर छह में भी आपको पांच प्रश्न दिए गए होंगे, उसमें से आपको चार प्रश्न चूज करने हैं। यहाँ पर भी आपको ऑप्शन है, एक प्रश्न को आप छोड़ सकते हैं जो लगता है आपको कि आप गलत कर रहे हैं, या फिर चार जो आपको लगता है कि बिल्कुल सही है आप उनको चूज कर सकते हैं। पहला प्रश्न है, अंधे के हाथ बटेर लगना का अर्थ है, या चार ऑप्शन है, अच्छा भाग्य, अच्छी वस्तु प्राप्त होना, भाग्यवश अच्छी वस्तु प्राप्त होना, या अंधे व्यक्ति को बटेर प्राप्त होना। तो यहाँ पर जो अंधे के हाथ बटेर लगना ये एक मुहावरा है, इसका अर्थ होता है भाग्यवश अच्छी वस्तु प्राप्त होना, यानी जो हमारा तीसरा ऑप्शन है वो हमारा सही उत्तर होगा। दूसरा प्रश्न है, सच्चे शूरवीर देश की रक्षा में प्राणों की। दूसरा प्रश्न है, सच्चे शूरवीर देश की रक्षा में प्राणों की डैश रिक्त स्थान की पूर्ति उचित मुहावरे से कीजिए। यहाँ पर जो है आपको रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है मुहावरे से। चार आपको मुहावरे दिए गए हैं, बाजी लगा देते हैं, जान लगा देते हैं, ताकत लगा देते हैं, सुरक्षा लगा देते हैं। तो यहाँ पर जो मुहावरा है वो है बाजी लगा देना, यानी पहला जो हमारा ऑप्शन है वो हमारा सही उत्तर होगा कि सच्चे शूरवीर देश की रक्षा में प्राणों की बाजी लगा देते हैं। तीसरा प्रश्न है, गागर में सागर भरना मुहावरे का सही अर्थ है। चार ऑप्शन है, कुछ ना करना, थोड़े में बहुत अधिक कह देना। तीसरा ऑप्शन है गागर में सागर का पानी भर देना। चौथा है लंबी चौड़ी बातें करना। तो गागर में सागर भरना जो मुहावरा है उसका सही उत्तर होता है थोड़े में बहुत अधिक कह देना। तो जो हमारा दूसरा ऑप्शन है वो हमारा सही उत्तर होगा। चौथा प्रश्न है, कभी नौकरी ढूंढने निकलोगे तो डैश रिक्त स्थान की पूर्ति उचित मुहावरे से कीजिए। चार ऑप्शन है, जमीन पर पांव ना रखना, दूसरा है आटे दाल का भाव मालूम होना, तीसरा है दीवार खड़ी करना, चौथा है नाम निशान मिटाना। तो जो यहाँ पर मुहावरा सटीक बैठता है, सही बैठता है, वो है ऑप्शन नंबर दो, आटे दाल के भाव मालूम होना। यानी जब कभी नौकरी ढूंढने निकलोगे तो आटे दाल के भाव मालूम होंगे, यानी एक एक चीज का पता चलेगा। प्रश्न नंबर पांच है, विद्यालय के वार्षिकोत्सव में इतने अधिक काम थे कि उन्हें निपटाते निपटाते डैश उपयुक्त मुहावरे से रिक्त स्थान भरिए। चार ऑप्शन है, दीन दुनिया से गया, शब्द चाट डाला, दांतों पसीना आ गया, डेरा डाल दिया। तो यहाँ पर जो सही बैठता है मुहावरा वो है ऑप्शन नंबर तीन, दांतों पसीना आ गया, यानी बहुत ही कड़ी मेहनत की है विद्यालय के वार्षिकोत्सव में, क्योंकि वहां पर बहुत अधिक काम था, तो दांतों पसीना आ गया यानी उन्हें बहुत थकावट हो गई। तो ये जो है हमारा सही उत्तर होगा, यानी ऑप्शन नंबर तीन हमारा सही उत्तर है। तो यहाँ पर भी बेसिकली जो प्रश्न नंबर छह वो आधारित है आपके मुहावरों पर। तो मुहावरों पर भी हमने अपनी वीडियोस जो है चैनल पर अपलोड की हुई है। अगर आप मुहावरों को भी अच्छे से पढ़ना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल पर उन वीडियोस को सर्च कर सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने मुहावरों की वीडियो का लिंक भी डाल दिया है, वहां से भी आप मुहावरों को पढ़ सकते हैं। अब हम बात करेंगे खंड ग यानी पाठ्यपुस्तक पर जो आधारित आपका भाग है वो आपको इस तीसरे भाग में पूछा जाता है, यानी इस भाग में पुस्तक से आधारित ही प्रश्न पूछे जाएंगे। तो यहाँ पर पहला जो प्रश्न है प्रश्न नंबर सात, वो है निम्नलिखित काव्यांश पर आधारित प्रश्नों के उत्तर उचित विकल्प छांट कर दीजिए। यहाँ पर आपको काव्यांश दिया जाएगा। आपने ध्यान दिया होगा जो पहला प्रश्न था, पहला और दूसरा, उसमें गद्यांश दिए गए थे, लेकिन वो थे अपठित गद्यांश, वो आपने अपनी पुस्तक में कहीं नहीं पढ़े थे। लेकिन यहाँ पर जो है जो काव्यांश पूछा जाएगा वो आपकी पुस्तक में जितनी कविताएं दी गई है उसमें से किसी का अंश आपको दिया गया होगा और उस पर ही आधारित आपको प्रश्न पूछे गए होंगे, जिसके उत्तर आपने ऑप्शंस में से चूज करके देने हैं। तो इस प्रश्न को करने के लिए आपको अपनी पाठ्य पुस्तक में जितने भी काव्य भाग है, जितनी भी कविताएं हैं, उनको ध्यान से पढ़ना है, तो आप आसानी से जो है इस प्रश्न को कर पाएंगे। क्योंकि अगर आपको कविताएं अच्छे से आती है तो आपको कोई भी भाग दिया जाए, कैसा भी प्रश्न पूछा जाए, आप उसको आसानी से कर पाएंगे। तो आइए हम देखते हैं कि आपको यहाँ पर कौन सी कविता दी गई है। यहाँ पर आपको जो काव्यांश दिया गया है वो है श्याम महाने चाकर राखो जी, गिरधर लाल महाने चाकर राखो जी, चाकर रहस्यु बाग लगास्यु, नित उठ दर्शन पासियु, बिंद्रा बनरी कुंज गली में गोविंद लीला गायसु, चाकरी में दर्शन पासियु, सुमरन पासियु खर्ची, भाव जगत जागरी पासियु, तीनों बाता सरसी। तो जो ये काव्यांश है वो आपका मीरा के पद से लिया गया है। अगर आपने मीरा के पद जो कविता पढ़ी है ध्यान से, तो आप इसमें जो आपको प्रश्न आएंगे आप उसके उत्तर आसानी से दे पाएंगे, क्योंकि इस कविता में जो कहा गया है कि जो मीरा है वो श्याम को यानी श्री कृष्ण से कह रहे हैं कि उन्हें जो है उनकी दासी बनकर रहना है, उनके पास बाग लगाने हैं ताकि वो नित उठकर जो है उनके दर्शन पा सके। वृंदावन की जो गलियां हैं उसमें जो है गोविंद की जो गुणगान है उनको गाना चाहती हैं। वो जो है हमेशा दर्शन पाने के लिए जो है जो गिरधर हैं, जो कृष्ण है, उनकी दासी बनना चाहती है। ये जो है इस काव्यांश में जो है कहा गया है। अगर आपने सही से जो है अपनी कविता में पढ़ा है तो आप जो है इसके उत्तर अच्छे से दे पाएंगे जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो जहाँ क्वेश्चन दिए गए हैं उनमें हम आते हैं। तो जो पहला प्रश्न है वो है मीरा कृष्ण से क्या प्रश्न कर रही है। तो जो आपको काव्यांश दिया गया है उसमें मीरा कृष्ण से क्या प्रश्न कर रही है, आपने अपने ऑप्शंस में से चूज करना है। चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला है उनकी पीड़ा दूर करने का, दूसरा है सेविका के रूप में स्वीकार करने की, तीसरा है प्रेमिका के रूप में स्वीकार करने की और चौथा चौथा है उन्हें अपने पास रखने की। तो अगर आपने ये जो काव्यांश है वो अच्छे से पढ़ा है तो आपको पता होगा कि जो मीरा है वो कृष्ण से क्या प्रश्न कर रही हैं, वो चाहती हैं कि वो सेविका के रूप में मीरा को स्वीकार कर ले। तो जो हमारा दूसरा ऑप्शन है वो हमारा सही उत्तर होगा। दूसरा प्रश्न पूछा गया है कि कृष्ण की सेविका बनकर मीरा क्या करना चाहती हैं। चार ऑप्शन है। पहला है बाग सजाना, दर्शन करना, गीत गाना। दूसरा ऑप्शन है प्रशंसा के गीत गाना और गोकुल में रहना। तीसरा है रोज उठकर उनके दर्शन करना और रोना। चौथा ऑप्शन है उनकी याद में रोना, दर्शन करना, गीत गाना। तो जो इसमें ऑप्शंस हैं वो सारे ही काफ़ी हद तक सही हैं, लेकिन जो सटीक उत्तर बैठता है वो है ऑप्शन नंबर वन, यानी वो बाग सजाना चाहती हैं, दर्शन करना चाहती हैं और उनके गुणगान के गीत गाना चाहती हैं। तो ऑप्शन नंबर पहला हमारा सही उत्तर होगा। तीसरा जो प्रश्न है वो है मीरा वृंदावन की गलियों में क्या करना चाहती हैं? कृष्ण से मिलना चाहती हैं। दूसरा है कृष्ण का गुणगान करना चाहती हैं। तीसरा है कृष्ण को उल्लाहना देना चाहती हैं और चौथा है कृष्ण की प्रतीक्षा करना चाहती हैं। तो जो हमारा ऑप्शन नंबर दो है यानी कृष्ण का गुणगान करना चाहती है वो हमारा सही उत्तर है, क्योंकि इस काव्यांश में भी कहा गया है कि जो मीरा है वो वृंदावन की गलियों में घूम घूम कर जो है कृष्ण के गुणगान का गीत गाना चाहती है, वो कृष्ण का गुणगान करना चाहती हैं। चौथा जो प्रश्न है वो है कृष्ण की भाव भक्ति में डूबना किसके समान है? तो चार ऑप्शन है सुख और वैभव के समान, मान सम्मान के समान, धन दौलत के समान या धन और सम्मान के समान। तो यहाँ पर कृष्ण की भाव भक्ति में जब मीरा डूबना चाहती है तो वो किसके समान मानती है उनकी भाव भक्ति में डूबना? वो है ऑप्शन नंबर घ, यानी चौथा जो हमारा ऑप्शन है धन और सम्मान के समान जो है मीरा के लिए कृष्ण की भाव भक्ति में डूबना है। तो ये था आपका पाठ्य पुस्तक पर आधारित काव्यांश, यानी पर आधारित काव्यांश, यानी काव्यांश पर आधारित जो आपको प्रश्न पूछे जाएंगे उसके उत्तर आप सटीक रूप से तभी दे पाएंगे अगर आपने अपने पाठ्य पुस्तक में सभी काव्य भाग को जो है अच्छे से पढ़ा है। अब हम आते हैं अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर आठ, निम्नलिखित गद्यांश पर आधारित प्रश्नों के उत्तर उचित विकल्प छांट कर दीजिए। अब हम बात करेंगे यहाँ पर गद्यांश की, और ये गद्यांश होगा आपका पठित गद्यांश, यानी जो यहाँ पर गद्यांश पूछा जाएगा वो आपकी पाठ्य पुस्तक में से ही पूछा जाएगा। अगर आपने अपनी पाठ्य पुस्तक के जितने भी चैप्टर हैं वो अच्छे से पढ़े हैं, अच्छे से समझे हैं, तो आप जो है इनके उत्तर आसानी से दे पाएंगे, क्योंकि यहाँ पर रैंडमली कोई भी जो है आपकी पाठ्य पुस्तक से गद्यांश उठाकर दिया जाएगा, उसमें से जो है आपको प्रश्न पूछे जाएंगे जिसके उत्तर आपने सटीक रूप से देने हैं। तो अच्छे से आप तभी दे पाएंगे अगर आपने अपनी पाठ्य पुस्तक को अच्छे से पढ़ा है। तो आपसे अनुरोध रहेगा कि आप अपनी पाठ्य पुस्तक को अच्छे से पढ़ें, तभी आप इनके प्रश्नों के दे पाएंगे। तो चलिए हम देखते हैं कि इस प्रश्न में आपको कौन सा जो आपका गद्यांश है वो दिया गया।
घर में हमारा एक मकान था। उस मकान के दलान में दो रोशनदान थे। उसमें कबूतर के एक जोड़े ने घोंसला बना लिया था। एक बार बिल्ली ने उचक कर दो में से एक अंडा तोड़ दिया। मेरी माँ ने देखा तो उसे दुख हुआ। उसने स्टूल पर चढ़कर दूसरे अंडे को बचाने की कोशिश की, लेकिन उस कोशिश में दूसरा अंडा उसी के हाथ से गिरकर टूट गया। कबूतर परेशानी में इधर उधर फड़फड़ा रहे थे। उसकी आंखों में दुख देखकर मेरी माँ की आंखों में आंसू आ गए। इस गुनाह को खुदा से मुआफ करने के लिए उसने पूरे दिन रोज़ा रखा। दिन भर कुछ खाया पिया नहीं, सिर्फ रोती रही और बार बार नमाज पढ़ पढ़कर खुदा से इस गलती को मुआफ करने की दुआ मांगती रही। अगर आपने अपनी पाठ्यपुस्तक को ध्यान से पढ़ा है तो जो ये गद्यांश दिया गया है ये आपका अब कहाँ दूसरों के दुख से दुखी होने वाला जो चैप्टर है उसका एक भाग है। तो इसके प्रश्नों पर आते हैं। पहला प्रश्न है, लेखक की माँ किस बात किस बात से दुखी थी? चार ऑप्शन है, घर में कबूतरों ने घोंसला बना लिया था। दूसरा है, कबूतर के दोनों अंडे टूट गए थे। तीसरा ऑप्शन है, कबूतर अंडों को छोड़कर चले गए थे। और चौथा ऑप्शन है, बिल्ली अंडों को खा गई थी। अब अगर आपने ध्यान से ये गद्यांश पढ़ा है तो आपको पता है कि लेखक की माँ यहाँ पर किस बात से दुखी थी। ऑप्शन नंबर दो, यानी कबूतर के दोनों अंडे टूट गए थे, जिसके कारण लेखक की माँ दुखी हो गई थी। तो ऑप्शन नंबर दो हमारा सही उत्तर है। दूसरा प्रश्न है, लेखक की माँ खुदा से किस गुनाह को मुआफ करना चाहती थी? चार ऑप्शन है, पहला अंडा तोड़ने का गुनाह, दूसरा है बिल्ली को मारने का गुनाह, तीसरा है दूसरा अंडा टूट जाने का गुनाह और चौथा है कबूतर का घोंसला तोड़ने का गुनाह। तो अगर आपने ये गद्यांश सही से पढ़ा है तो आपको पता है जो पहला अंडा है वो लेखक की माँ से नहीं टूटा था। जो दूसरा है कि बिल्ली को मारने का गुनाह, बिल्ली को नहीं मारा गया था। जो तीसरा है यानी दूसरा अंडा अंडा टूट जाने का जो गुनाह है उसके लिए जो लेखक की माँ है वो खुदा से बार बार उस गुनाह को माफ करने की गुजारिश कर रही थी कि खुदा जो है दूसरा अंडा जो लेखक की माँ से टूट गया है उसको माफ करे, उसका गुनाह जो है लेखक की माँ से हो गया था। तो जो तीसरा ऑप्शन है हमारा दूसरा अंडा टूट जाने का गुनाह, वो हमारा सही उत्तर है। तीसरा प्रश्न पूछा गया है, प्रस्तुत गद्यांश से पता चलता है कि लेखक की माँ अत्यधिक क्या थी वो? चार ऑप्शन है, संवेदनशील थी, स्वार्थी थी, कमजोर थी या डरपोक थी। तो यहाँ पर जो ऑप्शन नंबर एक है संवेदनशील थी, ये हमारा सही उत्तर है, क्योंकि जो लेखक की माँ है वो सच में बहुत ही संवेदनशील थी, क्योंकि पहले तो जब उन्होंने देखा कि बिल्ली ने पहला अंडा तोड़ दिया है तब भी वो दुखी हो गई थी, वो दूसरा अंडा बचाना चाह रही थी लेकिन वो दूसरा अंडा भी टूट गया, जिसके कारण वो बहुत ज़्यादा दुखी हो गई थी और उन्होंने अब उस गुनाह को मुआफ करने के लिए जो है पूरे दिन भर रोज़ा भी रखा था। तो वो जो है बहुत ज़्यादा संवेदनशील थी, ये यहाँ से पता चलता है। तो हमारा जो पहला ऑप्शन है वो।
चौथा प्रश्न है, गद्यांश में प्रस्तुत निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द प्रत्यय के मेल से नहीं बना है? चार ऑप्शन है, गुनाह, परेशानी, रोशनदान, दिन भर। तो जो गुनाह शब्द है वो किसी भी प्रत्यय के मेल से नहीं बना है, क्योंकि गुनाह जो शब्द है वो एक मूल शब्द है। गुनाह गार बनता है, गार शब्द जो है वो प्रत्यय जुड़ता है, लेकिन गुनाह जो है वो मूल शब्द है, इसलिए ये जो है किसी प्रत्यय के मेल से नहीं बना है। तो हमारा ऑप्शन नंबर जो क है वो हमारा सही है, क्योंकि परेशानी में ई है वो प्रत्यय जुड़ा है, परेशान जमा ई तो बना परेशानी, रोशनदान में दान शब्द है, दिन भर में भर शब्द है, बाकी जो गुनाह है वो मूल शब्द है, इसलिए ये किसी प्रत्यय से मिलकर नहीं बना है। तो हमारा ऑप्शन नंबर जो क है वो सही है। पांचवा प्रश्न है, माँ की आंखों में आंसू आ गए थे क्योंकि, लेखक की माँ की आंखों में आंसू क्यों आ गए थे? चार ऑप्शन है। पहला है कबूतर का अंडा बिल्ली ने तोड़ दिया था। दूसरा है कबूतर का अंडा लेखक की है कबूतर का अंडा लेखक की माँ से टूट गया था। तीसरा ऑप्शन है लेखक की पत्नी ने कबूतर का अंडा तोड़ दिया था। और चौथा ऑप्शन है कबूतर की आंखों में दुख देखकर व्यथित हो गई थी। अब जो लेखक की माँ है उनकी आंखों में आंसू कब आए थे? जब उन्होंने देखा था कि जब कबूतर के दोनों अंडे टूट गए हैं तो जो कबूतर हैं वो इधर उधर फड़फड़ा रहे हैं, उनकी आंखों में दुख है, उनकी आंखों का दुख देखकर जो है लेखक की माँ भी व्यथित हो गई थी, उनकी आंखों में भी आंसू आ गए थे। तो जो चौथा ऑप्शन है हमारा वो यहाँ पर हमारा सही उत्तर होगा। तो इस तरह से आपने देखा कि जब आप गद्यांश को अच्छे से पढ़ते हैं, अपने अपनी पाठ्य पुस्तक जो अच्छे से पढ़ी होगी, तो आप सही उत्तर जो है आसानी से चुनकर चूज कर सकते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर नौ, निम्नलिखित गद्यांश पर आधारित प्रश्नों के उत्तर उचित विकल्प पर छांट कर लिखिए। तो यहाँ पर भी जो है एक और आपको गद्यांश दिया जाएगा। जो पहला गद्यांश है वो आपकी पहली पुस्तक से दिया होगा और जो दूसरा गद्यांश है वो आपकी दूसरी पुस्तक से होगा। तो आपको दोनों जो पाठ्य पुस्तकें हैं आपकी पुस्तकें हैं आपकी उनको जो है ध्यान से पढ़ना है। तो जो यहाँ पर गद्यांश आपको दिया गया है वो भी आपको पांच अंक के लिए होगा, यानी उसमें भी पांच प्रश्न होंगे, हर प्रश्न के लिए एक एक अंक निर्धारित है। तो यहाँ पर आपको कौन सा गद्यांश दिया गया है? वामीरो के रुदन स्वरों को सुनकर उसकी मां वहां पहुंची और दोनों को देखकर आग बबूला हो उठी। सारे गांव वालों की उपस्थिति में यह दृश्य उसे अपमानजनक लगा। इस बीच गांव के कुछ लोग भी वहां पहुंच गए। वामीरो की मां क्रोध से उफन उठी। उसने तंतारा को तरह तरह से अपमानित किया। गांव के लोग भी तंतारा के विरोध में आवाजें उठाने लगे। यह तंतारा के लिए असहनीय था। वामीरो भी रोए जा रही थी। तंतारा भी गुस्से से भर उठा। उसे जहां विवाह की निषेध परंपरा पर क्षोभ था, वहीं अपनी असहायता पर खींच। वामीरो का दुख उसे और गहरा कर रहा था। उसे मालूम ना था कि क्या कदम उठाना चाहिए। अनायास उसका हाथ तलवार की मूठ पर जा टिका।
क्रोध में उस तलवार निकाली और कुछ विचार करता रहा। क्रोध लगातार अग्नि की तरह बढ़ रहा था। लोग सहम उठे, एक सन्नाटा सा खिंच गया। जब कोई राह न सूझी तो क्रोध का शमन करने के लिए उसने शक्ति भर उसे धरती में खोप दिया और ताकत से उसे खींचने लगा। वह पसीने से नहा उठा। सब घबराए हुए थे। वह तलवार को अपनी तरफ खींचते खींचते दूर तक पहुंच गया। वह हाँफ रहा था। अचानक जहां तक लकीर खिंच गई थी वहां एक दरार होने लगी, मानो धरती दो टुकड़ों में बंटने वाली हो। तो ये जो आपका गद्यांश है वो तंतारा वामीरो की कथा जो चैप्टर है आपका उससे लिया गया है। अगर आपने तंतारा वामीरो की कथा वाला चैप्टर अच्छे से पढ़ा है तो आप जो इसके प्रश्न आपसे पूछे गए हैं उसके उत्तर आसानी से दे सकते हैं। तो जो पहला प्रश्न आपसे पूछा गया है वो है, गांव के लोग तंतारा के विरोध में आवाजें क्यों उठा रहे थे? चार ऑप्शन है, वे तंतारा को अपमानित करना चाहते थे, दूसरी परंपरा के पक्ष में थे, तीसरा है गांव की रीति के विरोध में थे और चौथा है तंतारा को पशु पर्व में शामिल नहीं करना चाहते थे। तो जो गांव वाले थे वो तंतारा के विरोध में क्यों आवाजें उठा रहे थे? क्योंकि जो तंतारा और वामीरो है वो एक दूसरे से प्रेम करते थे, लेकिन उनके गांव की एक निषेध परंपरा थी कि एक गांव का जो व्यक्ति है वो दूसरे गांव की लड़की से शादी नहीं कर सकता है। तो ये जो है जो निषेध परंपरा थी उसके पक्ष में थे लोग, इसलिए जो वो तंतारा के विरोध में आवाजें उठा रहे थे। तो जो हमारा दूसरा ऑप्शन है वे गांव की निषेध परंपरा के पक्ष में थे, वो हमारा सही उत्तर होगा। दूसरा प्रश्न है, तंतारा ने अपने क्रोध का शमन करने के लिए क्या किया? चार ऑप्शन है, वामीरो की मां को बुरा भला सुनाया, दूसरा है सब गांव वालों के विरोध में आवाज उठाई, तीसरा ऑप्शन है अपनी तलवार से उपस्थित लोगों पर वार किया और चौथा ऑप्शन है अपनी तलवार को धरती में गाड़ दिया। आपने चैप्टर में पढ़ा होगा, इस गद्यांश में भी आप गद्यांश में भी आपने ध्यान दिया होगा कि जब उसे कुछ नहीं सूझा तो उसने क्या किया, अपनी तलवार को जो है धरती में गाड़ दिया था अपने गुस्से को शांत करने के लिए और उसे खींचता हुआ बहुत दूर तक निकल गया था। तो हमारा जो ऑप्शन नंबर चार है अपनी तलवार को धरती में गाड़ दिया, वो हमारा सही उत्तर होगा। प्रश्न नंबर तीन है, वामीरो की मां के गुस्से का कारण क्या था? चार ऑप्शन है, गांव वालों का विरोध, पशु पर्व का आयोजन, वामीरो का रोना या तंतारा का तलवार खींचना। तो जो वामीरो की मां है उनका गुस्से का सबसे प्रमुख कारण क्या था? वामीरो का रोना, क्योंकि वामीरो उनकी बेटी थी और बेटी का रोना उन्हें अच्छा नहीं लग रहा था, उन्हें गुस्सा आ गया था। तो जो तीसरा ऑप्शन है हमारा वामीरो का रोना, वो हमारा सही उत्तर है। प्रश्न नंबर चार, लोग सहम उठे, एक सन्नाटा सा खिंच गया। लोगों का सहम जाना दर्शाता है कि वे, चार ऑप्शन है, विलक्षण दैव्य तलवार को देखने लग गए थे, दूसरा ऑप्शन है किसी भावी दुष्परिणाम की का से ग्रसित थे, तीसरा ऑप्शन है जानते थे कि द्वीप दो भागों में बंट जाएगा। और चौथा ऑप्शन है तंतारा वामीरो के विवाह के लिए सहमत हो गए थे। अब लोग क्यों सहम उठे थे, क्यों सन्नाटा छा गया था? क्योंकि उन्हें जो है कुछ भावी दुष्परिणाम की आशंका हो गई थी, क्योंकि तंतारा की जो तलवार है वो तो उन्होंने पहले से देख रखी थी। अब वो ये नहीं जानते थे उस वक्त की जो तंतारा है वो तलवार जो है धरती में गाड़ देगा और खींचते हुए दूर तक जाएगा, जिससे द्वीप के दो टुकड़े हो जाएंगे। ये उन्हें बाद में एहसास हुआ, वो उस वक्त नहीं जानते थे। तंतारा वामीरो के विवाह के लिए वो कभी सहमत नहीं हो सकते थे, क्योंकि वो जो है गांव की जो परंपरा है विवाह के, उसके विरुद्ध थे। तो यहाँ पर जो ये दूसरा हमारा ऑप्शन है कि वो किसी भावी दुष्परिणाम की आशंका से ग्रसित हो गए थे, क्योंकि जो तंतारा है उसके क्रोध से वे सहम गए थे, उनमें सन्नाटा छा गया था, इसलिए जो हमारा दूसरा ऑप्शन है वो हमारा सही उत्तर होगा। पांचवा प्रश्न है, प्रस्तुत गद्यांश में किस घटना का वर्णन है? किस घटना का वर्णन है? तो जो ये आपको यहाँ पर गद्यांश दिया गया है वहां पर किस घटना का वर्णन किया गया है ये आपने चूज करना है। चार ऑप्शन है, वामीरो की त्यागमयी मृत्यु का, दूसरा है निकोबार द्वीप के दो भागों में बंटने का, तीसरा है तंतारा वामीरो के प्रथम मुलाकात का और चौथा ऑप्शन है तंतारा के आत्मीय स्वभाव का। तो यहाँ पर जो ऑप्शन नंबर दो है निकोबार द्वीप समूह का जो दो भागों में बंट जाना है, उस घटना का जो है इस गद्यांश में वर्णन किया गया है मुख्य तौर पर। तो जो हमारा ऑप्शन नंबर दो है वो हमारा सही उत्तर होगा। तो इस तरह से आपने देखा कि आपको जो तीसरा भाग है आपका, उसमें आपने पाठ्य पुस्तक को अच्छे से पढ़ना है, उसमें से आपको गद्यांश पूछे जाएंगे, पद्यांश पूछा जाएगा, उनका जो है आपने सही से ऑप्शंस को चूज करके उत्तर देने हैं। तो उसके लिए आपको जो है जो भी आपके काव्य भाग है, जो आपके गद्य भाग है, उनको अच्छे से पढ़ना है ताकि अच्छे से आप जो है इसके उत्तर दे पाएं। हम आशा करते हैं कि हिंदी सैंपल फर्स्ट टर्म में जितनी भी आपको प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ रही थी, इस वीडियो के द्वारा उनको सॉल्व करने में आपको कुछ ना कुछ हेल्प ज़रूर हुई होगी। इसी तरह की और भी हेल्पफुल वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल SuccessCDs Education को फेसबुक, यूट्यूब, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। धन्यवाद।